हेलो my dear student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली है जो इस बार टेंथ क्लास CBSE board का मैथ्स का एग्जाम देने वाले हैं। आप भी जानते हैं कि आपके एग्जाम मई मंथ में होने वाले हैं और आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा है, तो इसीलिए मैं आप सभी बच्चों के लिए लेकर आया हूँ धांसू crash course. बच्चों, इस कोर्स की खासियत ये है कि इस कोर्स में हम सॉल्व करेंगे पी वाई क्यू। इसका सिंपल सा मतलब है previous year questions. अगर मैं बात करूं टॉपिक्स की तो हम एक भी टॉपिक नहीं छोड़ने वाले हैं। साल 2018 से लेकर 2020 तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी को आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं। बच्चों, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने पूरे साल कुछ भी नहीं पढ़ा है तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। तो बच्चों, आप इस वीडियो को पूरा देखें सो that कि आपको हर एक बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आए। अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखते हैं तो आप बहुत ज़रूरी कंसेप्ट्स को मिस कर देंगे। और सबसे बड़ी बात, मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से समझाऊंगा किस तरीके से आप बहुत बड़े क्वेश्चंस को बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बताया, मैथ्स के हर एक टॉपिक से क्वेश्चंस को हम सॉल्व करने जा रहे हैं, चाहे वो आपका रियल नंबर्स हो, पॉलिनोमियल्स हो, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, एपी हो, ओके, सर्कल हो, ए टू जेड जितने भी टॉपिक यहाँ पर लिखे हुए हैं सबके क्वेश्चंस को हम वन बाय वन सॉल्व करेंगे। एग्जाम के अंदर जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वो होते हैं आपके वन मार्क, टू मार्क, थ्री और फोर मार्क के, ठीक है। इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इन सभी को हम वन बाय वन देखेंगे। ओके, 2020, 2019 और 2018 के क्वेश्चंस को। इस वीडियो को मैं बहुत ही पॉजिटिव नोट पर स्टार्ट करना चाहता हूँ। मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि स्ट्रगल को हमेशा सिंपैथी मिलती है, स्ट्रगल को हमेशा सिंपैथी मिलती है और सक्सेस को दुनिया हमेशा सलाम ठोकती है और सक्सेस को दुनिया हमेशा सलाम ठोकती है। इसका बहुत ही सिंपल सा मतलब है कि आपने मेहनत की लेकिन आपको कुछ नहीं मिलेगा, आपको कोई पूछेगा नहीं। वहीं दूसरी ओर अगर आपने मेहनत कर ली और आपको सक्सेस मिल गया तो दुनिया आपको सलाम करेगी। अब तय आपको करना है कि आपको सिर्फ स्ट्रगल करते रहना है या फिर सक्सेस के लिए फाइट करना है। बच्चों, हमेशा एक रीजन आपके पास होता है कि आप नहीं कर सकते, शायद मैं नहीं कर सकता, ये मुझसे नहीं होगा, लेकिन आप खुद से 10 मिनट बात करो, आपको हजार वजह मिल जाएंगी कि सिर्फ तुम ही कर सकते हो और सिर्फ तुमसे ही होगा। तो चलिए बच्चों, अब शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। ये क्वेश्चन आपका 2020 में आ चुका है, वन मार्क का क्वेश्चन है, एमसीक्यू। ओके, यहाँ पर आपको चार ऑप्शन गिवन होंगे। क्वेश्चन क्या कहता है, the HCF and LCM of 12, 21, 15 respectively are three comma one forty, twelve comma four twenty, three comma four twenty, four twenty comma three. तो ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो बच्चों, जिन लोगों को नहीं पता कि एच सी एफ और एल सी एम में क्या डिफरेंस होता है, सबसे पहले यहाँ पर फुल फॉर्म देख लें। एचसीएफ का फुल फॉर्म होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर या फिर ग्रेटेस्ट कॉमन फैक्टर। एलसीएम का फुल फॉर्म होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल या फिर लीस्ट कॉमन डिवाइजर। तो चलिए बच्चों अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए एचसीएफ पहले लिखा हुआ है, एलसीएम बाद में, तो इसका सिंपल सा मतलब है जो पहला टर्म है वो आपका एचसीएफ होगा और जो दूसरा टर्म है वो आपका एलसीएम होगा। ठीक है, इसी तरीके से ये पहला एचसीएफ है, ये दूसरा एलसीएम है, ये आपका एचसीएफ है, ये एलसीएम है, ये आपका एचसीएफ है और ये आपका एलसीएम है। ओके, इसमें आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, जब भी आप किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जाते हो तो आपके पास दो तरीके होते हैं उसको सॉल्व करने के लिए। पहला होता है नॉर्मल अप्रोच या फिर इसे कह सकते हैं ट्रेडिशनल अप्रोच, और दूसरा तरीका होता है स्मार्ट अप्रोच, जो कि सबसे बेहतर होता है, बहुत अच्छा होता है। अगर हम बात करें नॉर्मल अप्रोच की तो ये एक लेंदी तरीका है क्योंकि इसमें स्टेप्स ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं और टाइम ज़्यादा लगता है इसको सॉल्व करने के लिए। और अगर हम बात करें स्मार्ट अप्रोच की तो इसमें स्टेप्स कम होते हैं और टाइम कम लगता है, जिससे आपका आंसर बहुत जल्दी आता है। देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं आप यूज़ करते हैं short tricks. Okay, short tricks की मदद से आपका आंसर बहुत फास्ट आ सकता है, बहुत स्पीडली आ सकता है। तो बच्चों जब भी आपसे दोनों पूछे जाएं एचसीएफ एंड एलसीएम, तो सबसे पहले आपको निकालना है एचसीएफ। इसका रीज़न भी मैं आपको बताऊंगा कि मैं क्यों कह रहा हूं कि सबसे पहले आपको एचसीएफ फाइंड करना है और उसके बाद आपको एलसीएम निकालना है। हो सकता है कुछ बच्चे सबसे पहले एलसीएम निकालें उसके बाद एचसीएफ निकालें, जो कि एक रॉन्ग तरीका है। तो चलिए अब सॉल्व कर लेते हैं एचसीएफ। एचसीएफ को फाइंड करने के लिए इन तीनों नंबर्स को आप यहाँ पर लिख लीजिए। ओके, 12, 21, 15, इन सभी के फैक्टर्स को आप यहाँ पर लिख लेंगे। ओके, 12 का फैक्टर होगा थ्री इंटू फोर, ट्वेंटी का होगा थ्री इंटू सेवन और 15 का होगा थ्री इंटू फाइव। अब यहाँ पर देखिए जो आपका कॉमन फैक्टर है वो क्या है, ऑब्वियसली 3 है। मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है जिससे आपको समझ में आ जाए कि कॉमन फैक्टर कौन सा होगा। अब बच्चों जो भी नंबर आपका कॉमन होता है तीनों टर्म्स में वही आपका होता है एच सी एफ, यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो यहाँ पर 3 आपका निकल के आ चुका है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन दो हैं। ओके, ये आपका एच सी एफ है, ये आपका एल सी एम है। तो देखिए 12 वाला ये आपका एलिमिनेट हो चुका है, 420 ये भी आपका एलिमिनेट हो चुका है। अब आपके पास दो ऑप्शन बचे हैं, ए एंड सी। ठीक है, यहाँ पर 3 है, यहाँ पर भी 3 है। तो बच्चों जैसे ही आपका एच सी एफ फाइंड हो जाता है उसके बाद आपको निकालना है एलसीएम। तो एलसीएम फाइंड करने के लिए इन सभी वैल्यूज को इस तरीके से आप लिख लोगे 12, 21 और 15। अब आपको एक ऐसा नंबर लेना है, पॉसिबल नंबर, जिससे कि इन सभी वैल्यूज को आप डिवाइड कर सकते हो। ठीक है, लेट्स से जैसे ही आपका 12 नंबर है, 21 है और 15, यहाँ पर ऑब्जर्व करके आप बता सकते हैं कि 3 जो नंबर है उससे हम इन सभी नंबर्स को डिवाइड कर सकते हैं। ओके, तो डिवाइड करने के बाद देखिए यहाँ पर नंबर आ जाते हैं 4 7 5 इस तरीके से।
ओके, अब देखिए यहाँ पर आपको कोई भी कॉमन नंबर नहीं मिलेगा जिससे आप डिवाइड कर सकते हैं, तो वन बाई वन यही नंबर्स आप लेते चलिए। फोर आपने लिया एक बार, ठीक है, ये वन हो गया। इसके बाद हमने फाइव लिया है और उसके बाद सेवन। ओके, इस तरीके से आपने यहाँ पर फाइंड कर लिया एलसीएम। एलसीएम कैसे निकलेगा? आपको सिंपली इन सभी नंबर्स को मल्टीप्लाई कर देना है। ओके, ये जो आपके फैक्टर्स हैं इन सभी को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है, three into four into five into seven. तो उसके बाद आपका निकल के आ जाएगा एलसीएम। तो बच्चों इस तरीके से आप नॉर्मल अप्रोच को यूज करके इसका आंसर निकाल सकते हो। एचसीएफ आपका आ गया थ्री और एलसीएम निकल के आ चुका है फोर ट्वेंटी। ओके, तो इसका सिंपल सा मतलब है, इसका आंसर होगा option C. Okay, that means three comma four twenty. तो बच्चों अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। अब हम यूज करेंगे स्मार्ट अप्रोच। हालांकि ये क्वेश्चन आपका वन मार्क का है, इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं? जैसा कि आप जानते हैं बूंद बूंद से घड़ा भरता है। ओके, तो वन मार्क भी आपका बहुत जरूरी है। सबसे पहले आपको फाइंड करना है एचसीएफ। तो एचसीएफ फाइंड करने के लिए आप यही मेथड यूज करोगे। ओके, अब बारी आती है एलसीएम की। तो एलसीएम फाइंड करने के लिए आपको करना क्या है, मेरी बात को ध्यान से समझना। अब आपके पास तीन नंबर है, ट्वेल्व, ट्वेंटी वन और फिफ्टीन। आपको बड़ा वाला नंबर चूज करना है। मेरी बात आ रही है समझ में? बड़ा वाला नंबर कौन सा है? Twenty one. ओके, अब देखिए ये जो आपका बड़ा वाला नंबर है उसी से ये जो आपका एलसीएम है डिवाइड होना चाहिए। मेरी बात आ रही है समझ में? जिसको हम कहते हैं least common divisor. Okay, let's say आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शन थे, क्योंकि आपने निकाल लिया था एचसीएफ जो कि थ्री है, तो ऑप्शन आपके पास दो ही हैं, या तो ए होगा या फिर सी होगा। तो ऑप्शंस को मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, या तो आपके पास थ्री कॉमा वन फोर्टी होगा या फिर ऑप्शन सी जो कि है थ्री कॉमा फोर ट्वेंटी। क्योंकि आप एचसीएफ निकाल चुके हो तो हम बात करेंगे सिर्फ एलसीएम की। ओके, तो आपको करना क्या है, इस बड़े नंबर से ही आपको डिवाइड करके देखना है क्या ये पूरी तरीके से डिवाइड होता है या फिर नहीं। मेरी बात को ध्यान से सुनते जाना। ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, क्या ये नंबर डिवाइड हो पा रहा है या फिर नहीं? ये नंबर डिवाइड नहीं हो रहा है पूरी तरीके से। ओके, क्या ये नंबर डिवाइड हो रहा है? डिवाइड करके देखते हैं कितने टाइम आएगा। देखिए ये आपका आ जाएगा two zero. Okay, that means ये आपका पूरी तरीके से डिवाइड हो पा रहा है। ओके, तो यहाँ पर नंबर आ गया ट्वेंटी। इसका सिंपल सा मतलब है कि आपका ऑप्शन ए कभी नहीं होगा आंसर, आपका आंसर होगा ऑप्शन सी। आपको सिर्फ बड़ा वाला नंबर लेना है, डिवाइड करके देखना है। ओके, जैसा कि आपने दो ऑप्शन ऑलरेडी एलिमिनेट कर दिए थे, दो ऑप्शन थे, दोनों आपने डिवाइड करके देख लिए। ओके, जो एलसीएम वाला पार्ट है वन फोर्टी और 420। तो आपने जब डिवाइड किया तो आपको यहाँ पर पूरी तरीके से नंबर डिवाइड नहीं हो पाया और यहाँ पर डिवाइड हो गया, तो दैट मीन्स ऑप्शन सी जो है वो आपका आंसर होगा। तो यहाँ पर ये कंक्लूड कर सकते हैं कि आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, ये आपको यहाँ पर एलसीएम निकालना नहीं है, ये यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन नहीं करना है। ओके, तो ये सब आपको नहीं करना है, तो इतना मेहनत आपका बच जाएगा। आपको एक बड़ा नंबर चूज करना है, डिवाइड करके देखना है, डिवाइड हो पाता है पूरी तरीके से तो वही आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। If H C F three thirty six comma fifty four is equal to six, find the L C M three thirty six comma fifty four. यानी कि इन्हीं दो नंबर्स का आपको एलसीएम भी फाइंड करना है। एचसीएफ आपको गिवन है, इन्हीं दो नंबर्स का आपको एलसीएम भी फाइंड करना है। ये क्वेश्चन आपका 2019 में पूछा गया था, वन मार्क का क्वेश्चन है। ओके, तो चलिए बच्चों इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए, जब आपको दो नंबर्स ऑलरेडी गिवन हैं जिनका एलसीएम आपको फाइंड करना है, ठीक है, और एचसीएफ भी आपको गिवन है, आपको सिर्फ निकालना क्या है, एलसीएम। तो आपको यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मूला काम आने वाला है। वो फॉर्मूला क्या होता है? वो फॉर्मूला होता है H C F multiplied with LCM is equal to product of product of the two numbers. क्या कुछ याद आ रहा है आपको? हो सकता है इस क्वेश्चन की लैंग्वेज कुछ चेंज होकर आ जाए आपके पास, ओके, लेकिन अगर आपको कंसेप्ट मालूम है कि HCF is multiplied with LCM is equal to product of the two numbers, okay, इसका सिंपल सा मतलब है जिन दो नंबर्स का एचसीएफ हमने निकाला है और जिन दो नंबर्स का आपको एलसीएम फाइंड करना है, उन नंबर्स का प्रोडक्ट के बराबर होता है एचसीएफ इंटू एलसीएम। तो बच्चों अब आपको करना क्या है, जो क्वेश्चन के अंदर आपको गिवन है उन सभी वैल्यूज को यहाँ पर पुट करना है। एचसीएफ आपको गिवन है क्या, एचसीएफ का वैल्यू आपको गिवन है सिक्स, ओके, इन दो नंबर्स का एचसीएफ आपको गिवन है, यहाँ पर लिखेंगे six into LCM. LCM आपको फाइंड करना है, find the LCM, okay, LCM आपसे पूछा है, is equal to product of the two numbers, okay. तो ये जो दो नंबर्स हैं आपके 336 एंड 54, 336 एंड 54, उन्हीं को यहाँ पर लिखना है, ओके, प्रोडक्ट करना है। अब सिंपली यहाँ से आप एलसीएम फाइंड कर सकते हैं। एलसीएम क्या होगा बच्चों, जल्दी से निकालिए। 336 into fifty four divided by six, okay, इसको आप यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं, ये आपका 9 हो जाएगा।
Three thirty six into nine और यहाँ पर आपका आंसर निकल के आ जाएगा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फोर। ओके, ये आपका एलसीएम होगा and this is the answer for this problem. तो आपको ये जो फॉर्मूला है वो याद रखना है कि H C F into L C M, ठीक है, जो निकल के आता है नंबर्स का वो यहाँ पर आपको लिखना है। H C F into L C M is equal to product of the two numbers, इसको हमेशा याद रखना है। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। Show that square of any positive integer can not be of form five Q plus two और five Q plus three for any integer Q. ये आपका 2020 में पूछा गया था, लास्ट ईयर, फोर मार्क का क्वेश्चन है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। Show that square of any positive integer can not be of form this and this. देखिए, एक पॉजिटिव इंटीजर है, उसका स्क्वायर करना है और किस फॉर्म का नहीं होना चाहिए, फाइव क्यू प्लस टू और फाइव क्यू प्लस थ्री। किस इंटीजर के लिए? क्यू इंटीजर के लिए, ठीक है। इसको सॉल्व करने के लिए आपको यूज करना है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, और किस तरीके से आप यूज करेंगे इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पॉजिटिव इंटीजर को ही लेट करना है, ओके, फिर उसका स्क्वायर करना है। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं let, let a is the positive integer, okay, a is positive integer जिसका स्क्वायर आपको करना है, ओके। अब यहाँ पर आप यूज करेंगे यूजिंग यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम, ओके। अब आपको क्या करना है, ये आपका पॉजिटिव इंटीजर है ए, ओके, तो इसके बराबर आपको रखना पड़ेगा क्योंकि आपको यही बोला गया है show that square of any positive integer can not be of this form. तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, a is equal to this form five Q plus two. तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस क्यू की जगह अभी मैं एम मान लेता हूँ, ठीक है, इस क्यू की जगह मैं रख लेता हूँ एम, क्योंकि जब आप इसको सॉल्व करोगे, स्क्वायर करोगे, ठीक है, तो वहाँ पर इसको सिंप्लीफाई करने के लिए ये काम आएगा, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से ये आपका काम आने वाला है। अभी इसको आप क्या मानेंगे, q is equal to m मान लेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे फाइव एम प्लस आर, ठीक है। बेसिकली ये जो आपका टू है ये आर है, ठीक है। अगर आपने यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम पढ़ा होगा तो आप जानते होंगे कि a is equal to B Q plus R होता है, ठीक है। बेसिकली ये जो आर है, ठीक है, इसका वैल्यू लाई करता है ज़ीरो और बी के बीच में, ठीक है। ये जो आपका बी है, ओके, इसके बीच में इसका वैल्यू लाई करता है ज़ीरो और बी के बीच में। तो बच्चों यहाँ पर जो आर है, आर क्या है, स्मॉलेस्ट नॉन नेगेटिव टर्म है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब आप इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे। तो यहाँ पर जो वैल्यू होगी आपकी कहाँ से कहाँ तक लाई करेगी, ज़ीरो से लेके फाइव तक, ठीक है। ये आपका बी है, इसी को मैंने यहाँ पर लिखा है फाइव, ओके। ये आपका बी है, इसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ओके। अब आपको सिंपली क्या करना है, जो क्वेश्चन में आपको बोला गया है स्क्वायर, ओके, तो आपको दोनों तरफ स्क्वायर कर देना है। स्क्वायरिंग आप लिखेंगे squaring on both side, both side square कर देना है। तो स्क्वायर करने के बाद आपके पास आ जाएगा A square is equal to five M plus R का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको आप क्या लिख सकते हैं, आपको पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है बच्चों, जल्दी से बताइए। ये होता है आपका A square plus two A B plus B square, ठीक है, यही होता है आपका। तो चलिए इसको यहाँ पर एक्सपेंड कर देते हैं। A square is equal to कितना आ जाएगा, फाइव एम का होल स्क्वायर, ठीक है, plus two into five M आपका क्या है, ए है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे five M into R plus R square, okay. इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जो एम वाली टर्म्स हैं उनको आपको एक साथ लिखना है। किस तरीके से, A square is equal to कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा twenty five M square plus ये आपका टेन एम आर हो जाएगा प्लस आर स्क्वायर. आप यहाँ पर लिखेंगे A square is equal to, इन दोनों टर्म में से आपको फाइव कॉमन लेना है, ओके। तो फाइव कॉमन लेने के बाद आपके पास क्या बचेगा अंदर, five M square plus two M R, okay, plus R square. तो ये आपका इक्वेशन हो गया नंबर वन, ठीक है। इस तरीके से आपने इसको लिख लिया। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, ये जो इक्वेशन है इसी को लेकर आपको चलना है और आपके बनेंगे पांच केस। पांच केस किस तरीके से बनेंगे, क्योंकि आर का वैल्यू आपको यहाँ पर जीरो से लेके बी तक रखना है, इसका मतलब है जीरो से लेके फाइव तक रखना है। तो आपके यहाँ पर जो केस बनेंगे वो बनेंगे आपके पांच केस, ठीक है। और वहां पर आपको चेक करना है कि क्या ये जो फॉर्म है आपकी फाइव क्यू प्लस टू और फाइव क्यू प्लस थ्री ये आपकी आती है या फिर नहीं आती है, और यही आपको चेक करना है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आपको आर का वैल्यू रखना है जीरो से लेके फाइव तक, ठीक है, इसी इक्वेशन के अंदर। तो जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि मैं इसको रब करने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे पास स्पेस नहीं है तो मुझे इसको हटाना पड़ेगा।
तो देखिए बच्चों, ये हमारे इक्वेशन नंबर वन थी, a square is equal to five आपने कॉमन लिया था, five m square plus two m r plus r square. Okay, ये आर का वैल्यू लाई करता है जीरो से लेके फाइव तक। तो यहीं पर हम टेस्ट करेंगे आर का वैल्यू जीरो से लेके फाइव तक इसी इक्वेशन के अंदर। मेरी बात आ रही है समझ में? तो आपको सिंपली करना क्या है, केस नंबर वन लेना है जिसमें आपको put r equal to zero, okay, zero से स्टार्ट करना है, फाइव तक जाना है। तो चलिए यहाँ पर हम टेस्ट कर लेते हैं इन इक्वेशन वन, इस इक्वेशन में आपको पुट करना है। तो बच्चों क्या निकल के आएगा, a square is equal to r का वैल्यू देखिए यहाँ पर रखेंगे तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पर रखेंगे तो ये वैल्यू आपका जीरो हो जाएगा, ये टर्म, ठीक है। आपके पास क्या बचेगा, सिर्फ ये वाला टर्म बचेगा, that means five five m square, okay. और मैंने कहा था जहाँ भी आपका एम वाला टर्म है उसको क्यू मानना है, ओके। तो that means five m square को आप क्या लिखेंगे, क्यू लिखेंगे, ठीक है, यही आपका इंटीजर होगा, ओके। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका five q, okay, a square is equal to five q. तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं q is equal to five m square, जिसको मैंने यहाँ पर भी लिखा है, ओके, is an integer. अब बच्चों आपको लेना है case number two. Case number two आपका रहेगा are equal to one पर, ओके। यहाँ पर आप चेंज कर लीजिए, मैंने आपको बताया था जीरो से लेके फाइव तक, लेकिन ये फाइव तक नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर लेस देन है, इक्वल नहीं है, ओके। तो that means are का वैल्यू जो होगा आप टेस्ट करेंगे zero, one, two, three and four पर, ठीक है, फाइव पर नहीं करेंगे क्योंकि ये आपका इक्वल नहीं है, ठीक है, यहाँ पर लेस देन है तो ये आपका फोर तक ही होगा। तो चलिए यहाँ पर आप लिख लीजिए case number two, case number two, ठीक है, सेकेंड केस हो जाएगा आपका। आपको क्या करना है, put r is equal to one, ठीक है, जीरो आप टेस्ट कर चुके हैं, वन पर टेस्ट कर लेते हैं इन इक्वेशन वन, ठीक है, इसी इक्वेशन के अंदर आपको रखना है। तो बच्चों क्या निकल के आएगा, ए स्क्वायर is equal to, आपको सिंपली यहाँ पर आर का वैल्यू क्या रखना है, वन रखना है, यहाँ पर वन रखना है, ओके। तो ये इक्वेशन हो जाएगी आपकी five m square plus two m, okay, r का वैल्यू वन है, plus one square that means one, ठीक है। तो बच्चों जहाँ पर भी एम वाली टर्म्स हैं इनको आपने एक साथ लिख लिया और आपने क्या किया, five m square plus two m is equal to आपने क्या रख दिया, क्यू, ओके। इसको सिंप्लीफाई करने के लिए, और यही बात मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, तो आपकी ये इक्वेशन हो जाएगी a square is equal to five q plus one, ठीक है। इसका मतलब है कि जो आपका क्यू है वो क्या हो जाएगा, five m square plus two m, ठीक है, ये क्या है आपका, is an integer.
तो बच्चों केस नंबर वन और केस नंबर टू को मैंने यहाँ पर सॉल्व कर दिया है और केस नंबर थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ को यहाँ पर मैं डायरेक्टली डिस्प्ले करने वाला हूँ, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो बच्चों ये हैं आपके बाकी के cases, case number third, case number fourth और case number fifth. Case number third में हमने आर इक्वल टू टू लिया है, केस नंबर फोर्थ में आर इक्वल टू थ्री और लास्ट केस में आप लेंगे फोर, ठीक है, जैसा कि हमने यहाँ पर मेंशन किया था। तो आप जैसे ही यहाँ पर पुट कर लेते हैं आपके पास यहाँ पर इक्वेशंस आ जाएंगी फाइव क्यू प्लस फोर, ओके। मैंने यहाँ पर सिंप्लीफाई करके लिख दिया है, आप इसको जिस तरीके से मैंने केस नंबर वन और केस नंबर टू में सॉल्व किया था उसी तरीके से आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं, ओके। जो भी एम की आपकी टर्म्स हैं उनको मैंने क्या लिखा है, क्यू, कि क्या ये इस फॉर्म में आती है या फिर नहीं आती है। केस नंबर थर्ड में आया है five q plus four, okay. Case number fourth में five q plus four, okay. Case number fifth में फाइव क्यू प्लस वन। अब थोड़ा आप यहाँ पर ध्यान देना, ओके, मैं यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ। आपको ये वाली टर्म्स चाहिए थी फाइव क्यू प्लस टू और फाइव क्यू प्लस थ्री, मेरी बात आ रही है समझ में? ये दो टर्म्स चाहिए थी। अब केस नंबर वन में मैंने यहाँ पर लिख दिया है, केस नंबर वन में आपका आया था five q, case number second में five q plus one, okay, case number third में five q plus four, case number fourth में फाइव क्यू प्लस फोर और केस नंबर फिफ्थ में फाइव क्यू प्लस वन। क्या ये दोनों टर्म्स इन सभी केसेस में आती हैं या फिर नहीं आती हैं? Five q plus two and five q plus three, ये दोनों ही टर्म्स इन सभी केसेस में नहीं आती हैं। तो इसका सिंपल सा मतलब है, आप क्या लिख सकते हैं, hence the square of any positive integer can not be of this form five q plus two and five q plus three for any integer q. तो बच्चों फाइनली आपको यही चेक करना था कि क्या यहाँ पर ये वैल्यूज रखने के बाद ये वाली टर्म्स आ रही हैं या फिर नहीं आ रही हैं। आपने यहाँ पर चेक कर लिया कि ये वैल्यूज तो नहीं आ रही हैं, तो आप सिंपली यहाँ पर लिख दोगे, आपने शो कर दिया, आपने प्रूव कर दिया that square of any positive integer cannot be of this form 5q plus 2 and 5q plus 3 for any integer q। तो आप यहाँ पर लिख देंगे hence, तो बच्चों लास्ट में आपको यही लिखना है, hence the square of any positive integer cannot be of form 5q plus 2 और 5q plus 3 for any integer q and this is the answer for this problem. तो चलिए बच्चों अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। लेकिन क्वेश्चन नंबर फोर को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आपको आने वाले टाइम में क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी और आर डी शर्मा के सॉल्यूशन मिलते रहें। और जो बच्चे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं मैं उनको बता दूं कि मैं ऑलरेडी क्लास नाइन्थ की आर डी शर्मा की बुक के हर एक चैप्टर का सॉल्यूशन वीडियो बना चुका हूं। अगर आपके घर में आपका छोटा भाई है या बहन है जो कि नाइन्थ क्लास में पढ़ते हैं तो आप उनको मेरी प्लेलिस्ट सजेस्ट कर सकते हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि उनको आर डी शर्मा जैसी बुक के सॉल्यूशन मिल जाएं एक ही जगह पर। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर आपसे पूछा गया है prove that two plus five into under root three is an irrational number given that under root three is an irrational number. आपको ये प्रूव करना है कि ये जो नंबर है ये आपका इरेशनल नंबर है और आपको ये भी गिवन है कि अंडर रूट थ्री जो है वो आपका इरेशनल नंबर है। और जैसे कि आप जानते हैं ये नंबर तो आपका इरेशनल नंबर ही होता है। तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर आपको बोला गया है prove that two plus five into under root three is an irrational number. तो आपको इसका जस्ट अपोजिट लेट करना है कि ये जो नंबर है वो आपका रैशनल नंबर है, ठीक है, लेट करके चलना है। जो भी आपको गिवन है कि इरेशनल नंबर है तो आपको अपोजिट लेना है। यहां पर लिखेंगे आप let this number that means two plus five under root three be a rational number. तो बच्चों देखिए लेट करने में कोई बुराई थोड़ी है, कोई खर्चा थोड़ी लग रहा है, आपको सिंपली लेट करना है, मान लो, ओके। तो आप क्या करेंगे, रैशनल नंबर क्या होता है, पी बाई क्यू फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में होता है, पी बाई क्यू फॉर्म में होता है, जिसमें पी और क्यू आपके क्या होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स। मेरी बात आ रही है समझ में, कैसे नंबर्स होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स, ओके। और जिसके अंदर क्यू आपका should not be zero, Q can not be zero, नहीं तो ये नंबर कैसा हो जाएगा, इनफाइनाइट, ठीक है। तो यहां पर आप लिख लेंगे therefore this number two plus five under root three is equal to P by Q. यही तो हमने यहां पर लिखा है, इस नंबर को क्या माना है, रैशनल, तो यहां पर इसी नंबर को मैंने लिख दिया। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, इसको यहां से कैसे सॉल्व करोगे। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, आप यहां से इसको कैसे सॉल्व करोगे। देखो ये आपका अंडर रूट थ्री है, इकलौता इरेशनल नंबर जो आप जानते हैं, ठीक है। तो इसी के बराबर आपको ये सारे नंबर लिख लेने हैं, ठीक है, सिंप्लीफाई करना है। अब यहाँ पर जैसे मैं लिख लेता हूँ five under root three is equal to P upon Q minus two, ठीक है, टू को मैं यहाँ पर ले गया, ओके। अब आपको फाइव को यहाँ पर लेके जाना है, that means under root three is equal to P by Q minus two divided by five, ठीक है। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर इस नंबर को लिख सकते हैं। इसको आप फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, अंडर रूट थ्री का वैल्यू आ जाएगा, ओके, ये आपका यहाँ पर टू क्यू हो जाएगा, ओके, नीचे क्यू हो जाएगा तो क्यू आपका नीचे चला जाएगा, that means P minus two Q upon five Q, ठीक है। तो ये आपका इक्वेशन हो जाएगा। अब इस इक्वेशन को आपको थोड़ा ध्यान से देखना है। तो बच्चों यहाँ पर आपको कुछ दिखाई दे रहा है, कुछ समझ में आ रहा है, under root three is equal to P minus two Q upon five Q. थोड़ा सा दिमाग लगाइए, देखिए पी और क्यू आपके पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और पॉजिटिव इंटीजर्स को आप माइनस करें, प्लस करें, डिवाइड करें, मल्टीप्लाई करें, आपका पॉजिटिव इंटीजर ही आएगा। मेरी बात आ गई समझ में? तो बेसिकली ये जो सॉल्व होके आएगा यहाँ पर वो नंबर कैसा होगा, एक रैशनल नंबर होगा। मेरी बात आ रही समझ में?
ये जो नंबर होगा वो रैशनल होगा, जबकि अंडर रूट थ्री आपका कैसा है, ये आपका इरेशनल नंबर है, okay, which is contradict of the equation. तो बच्चों मेरा कहने का मतलब है कि जैसे यहाँ पर इक्वल का साइन लिखा हुआ है, ओके, तो ये रैशनल नंबर है तो ये भी आपका रैशनल नंबर होना चाहिए था क्योंकि ये इक्वल है, ओके, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका सिंपल सा मतलब है कि L H S is not equal to R H S. तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं L H S is irrational, okay, and R H S right hand side is rational, okay, which is a contradiction. Contradiction का क्या मतलब है, यानी मैच नहीं कर रही है, ये जो कंडीशन है मैच नहीं कर रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर irrational is equal to rational है, which is not possible, which is a contradiction. तो इसका सिंपल सा मतलब है ये जो नंबर है आपका कैसा हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं therefore two plus five, okay, two plus five under root three is irrational, okay, और यही आपको प्रूव करना था। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है 2019 बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था, 2 मार्क का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपने देखा कितना आसान था इसको सॉल्व करना। आपको सिंपली लेट करना है कि ये जो नंबर है वो रैशनल है, ओके, फिर उसके हिसाब से आपको यहाँ पर सॉल्व करना है। Irrational number is equal to this number, okay, और यहाँ पर आपको कंडीशन टेस्ट करना है और उसके हिसाब से आपको यहाँ पर आंसर बताना है। So this is the answer for this problem. चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। Given that under root two is irrational, prove that five plus three into under root two is an irrational number. क्या आपको कुछ समझ में आ रहा है? जी हाँ, ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 4 की तरह है। यहाँ पर जो डिफरेंस है वो क्या है, क्वेश्चन नंबर 4 आपका स्टार्ट हुआ था प्रूव that से, ओके, और ये स्टार्ट हो रहा है गिवन that से, ओके। ये जो स्टेटमेंट लिखी हुई है क्वेश्चन नंबर 4 में, ये बाद में गिवन थी यहाँ पर, ओके, यही डिफरेंस है। बाकी क्वेश्चन आपका सेम है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था 2018 में, ये आपका 1 मार्क का क्वेश्चन है, ओके। तो बच्चों टेंशन नहीं लेना है, कंफ्यूजन में नहीं रहना है। मान लीजिए ये आपका सेब है, ओके, और ये आपका केला है। अगर मैं इनकी पोजीशन चेंज कर दूं, ठीक है, केले को यहाँ रख दूं और सेब को यहाँ रख दूं, क्या केला सेब बन जाएगा और सेब केला बन जाएगा? नहीं ना। तो उसी तरीके से ये जो स्टेटमेंट है इसको इधर से उधर रखने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मीनिंग वही रहेगा। तो बच्चों ये जो खेल है CBSE ऐसा खेल खेलता रहता है, तो आप भी खेलिए और एंजॉय कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमारा पहला टॉपिक कंप्लीट हो चुका है रियल नंबर्स। अब हम बात करेंगे पॉलिनोमियल्स की। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले बच्चों मेरी एक बात याद रखना, रणभूमि में युद्ध होने से पहले उस युद्ध को मनोभूमि में खेला जाता है। रणभूमि में युद्ध होने से पहले उस युद्ध को मनोभूमि में खेला जाता है। इसका मतलब है कि रणभूमि आपका CBSE board है और मनोभूमि आपका मन है।
आपको सबसे पहले आपके मन को कंट्रोल करना है, अपने आप को मेंटली स्ट्रांग बनाना है CBSE board exams के लिए। आप सभी ने सुना ही होगा कि मन के जीते जीत और मन के हारे हार, यानी कि जिसने मन से ठान लिया कि मैं जीत गया तो वो जीत गया, और जिसने मान लिया कि मैं हार गया तो वो वैसे ही हारा हुआ है, उसकी भगवान भी मदद नहीं कर सकता। तो चलिए बच्चों अब समझ लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे क्या पूछा गया है। If any of the zeros of the quadratic polynomial x square plus three x plus k is two, then value of k is, चार ऑप्शन आपके सामने है, टेन, माइनस टेन, माइनस सेवन या फिर माइनस टू। देखिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा क्वेश्चन में क्या बोला गया है। यहाँ पर एक टर्म यूज किया गया है जीरोस, ठीक है, तो देखेंगे कि ये क्या बला है। और आपको मालूम है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल क्या होता है, जो हाईएस्ट पावर होती है, ओके, वो आपकी टू होगी, जिसे हम डिग्री बोल सकते हैं। और हाँ, जिन बच्चों को नहीं पता के क्या होता है तो मैं आपको बता दूं कि के बेसिकली कांस्टेंट होता है। ओके, मैं यहाँ पर एक स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख देता हूँ, a x square plus b x plus c. Okay, for example यहाँ पर मैं एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिख देता हूँ, let's say x square minus twelve x plus thirty five. Okay, अब जीरोस क्या होता है इसको समझना, ये थर्टी फाइव आपका कांस्टेंट है, that means के है। ओके, अब यहाँ पर जीरोस को समझना है। अगर मैं इस ट्वेल्व को इस तरह से एक्सपेंड करूं कि आपका दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के बाद थर्टी फाइव आ जाए और प्लस माइनस करने के बाद ट्वेल्व आ जाए, ठीक है, तो यहाँ पर दो नंबर होंगे सेवन और फाइव, ठीक है, that means seven into five करने पर आपके सामने आ जाएगा थर्टी फाइव और सेवन प्लस फाइव करने के बाद आपको मिल जाएगा ट्वेल्व। ओके, तो ये जो सेवन और फाइव है यही आपके जीरोज हैं। तो यहाँ पर एक वैल्यू आपको गिवन है टू, ठीक है, लेट से यहाँ पर सेवन और फाइव है, तो इसी तरीके से आपको एक वैल्यू तो गिवन है, दूसरी आपको निकालनी है। ओके, तो किस तरीके से आप निकालेंगे चलिए देखते हैं। ये जो जीरोज हैं इनको बोला जाता है अल्फा और बीटा, ठीक है, लेट से ये आपका अल्फा है और ये जो फाइव है ये आपका बीटा है। ओके, अगर इन दोनों को ऐड करें, alpha plus beta is equal to कितना आता है, minus b upon a. Okay, अब बी और ए क्या है, देखिए ये जो कॉफिशिएंट है एक्स का बी है कॉफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का ए है। ओके, तो आपको कंपेयर करना है और वैल्यूज को पुट करना है। तो यहाँ पर एक जीरोस का वैल्यू आपको गिवन है, मान लीजिए आपको अल्फा गिवन है, अल्फा और बीटा आपके जीरोस हैं, तो एक आपको गिवन है, तो हमने मान लिया कि चलो आपको अल्फा गिवन है। ओके, ये आपको टू गिवन है, मेरी बात आ रही है समझ में। तो सिंपली आपको करना क्या है, वैल्यूज को पुट करना है। ये जो इक्वेशन है इसको कंपेयर करना है यहाँ से, ठीक है, और b और a का वैल्यू पुट करना है। तो b कितना होगा बच्चों, ये आपका वन हो जाएगा और ये आपका थ्री है, तो a का वैल्यू कितना हो जाएगा वन और b का वैल्यू थ्री, और अल्फा का वैल्यू आपको टू गिवन है, that means two plus beta equal to minus b, b का मतलब थ्री।
ओके, ये आपका कोफिशिएंट है। ए कितना है? वन, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन। तो यहाँ पर जो बीटा का वैल्यू है कितना आएगा बच्चों, जल्दी से बताइए। माइनस थ्री, ये आपका माइनस टू हो जाएगा यहाँ पर जाने के बाद, दैट मीन्स माइनस फाइव। तो बीटा का वैल्यू आपने फाइंड कर लिया। तो बच्चों आपको ये जो फॉर्मूला है ये आपको याद रखना है, ठीक है। Alpha plus beta is equal to minus B upon A होता है। एक और याद रखना है क्या, कि alpha into beta is equal to C upon A, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ से आपका जो सी है, जो के है, वो निकल के आ जाएगा। मेरी बात आ रही है समझ में? क्योंकि आपको अल्फा और बीटा दोनों मिल गया, ए का वैल्यू आपको मालूम है, यहाँ से आप सी का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, इसका मतलब है के का वैल्यू, ठीक है। तो आप सी की जगह क्या रख देंगे, के, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो सी है उसको के बोला गया है तो आप के रख दीजिए, ठीक है। तो अल्फा का वैल्यू जल्दी से बताइए, अल्फा का वैल्यू टू है आपका, ऑलरेडी गिवन था। बीटा का वैल्यू आपने यहाँ से फाइंड कर लिया, minus five, okay, is equal to C, तो यहाँ पर आपने रख लिया के, और ए का वैल्यू कितना है बच्चों, ए का वैल्यू है वन, ओके, तो यहाँ पर आप वन लिख लेंगे। तो के का वैल्यू कितना आ जाएगा बच्चों, therefore k is equal to two into minus five, that means minus ten, okay. तो के का वैल्यू कितना आ गया बच्चों, माइनस टेन। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, option B, that means minus ten. तो बच्चों ये है आपका question number seven, the quadratic polynomial the sum of whose zeros is minus five and their product is six, okay. अब देखिए यहाँ पर आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करना है, कौन सा होगा, चार ऑप्शन गिवन है। Option A is x square plus five x plus six, option B is x square minus five x plus six, option C is x square minus five x minus six, option D is minus x square plus five x plus six, okay. अब देखिए गिवन क्या है, sum of whose zeros is minus five, आपको गिवन है जीरोस का सम माइनस फाइव है और उन दोनों का प्रोडक्ट आपको गिवन है सिक्स। अब देखिए किस तरीके से आप निकालेंगे, आपको मालूम होना चाहिए जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होगा वो क्या होगा, ठीक है। इसको हम x मान लेते हैं, ओके। जो भी आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है वो आपका फंक्शन है x के रिस्पेक्ट में, ओके। यहाँ पर देखिए वेरिएबल आपका x ही है, ओके। अब एफ एक्स जो होता है वो क्या होता है, एक्स स्क्वायर, इसको आप नोट कर लेना कहीं पर, this is very very important. Sum of the zeros, this equation is very very important, okay, multiplied with x, okay, multiplied with x plus product of Product of zeros. Okay, तो बच्चों ये आपकी स्टैंडर्ड इक्वेशन निकल के आ जाएगी। ओके, ये आपकी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के लिए होगी। अब आपको करना क्या है, जैसा कि हमने क्वेश्चन नंबर सिक्स में पढ़ा था कि अल्फा और बीटा आपके जीरोस होते हैं, तो यहाँ भी आपको गिवन है sum of whose zeros. Okay, that means alpha और बीटा का जो सम है वो आपको गिवन है। तो alpha plus beta is equal to minus five and their product is six. उन दोनों का मल्टीप्लाई अल्फा इंटू बीटा आपको गिवन है सिक्स। ओके, मेरी बात आगे समझ में, तो ये आपको गिवन है, इतना आपको समझ में आ चुका होगा। अब आपको करना क्या है, सम ऑफ हुज जीरोस, ये जो इक्वेशन है स्टैंडर्ड इक्वेशन है, इसमें वैल्यूज को पुट करना है। यहाँ पर आप पुट करेंगे अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू और अल्फा इंटू बीटा आप यहाँ पर रखेंगे। मेरी बात आगे समझ में, तो चलिए यहाँ पर पुट कर देते हैं। X square minus sum of the zeros कितना है, माइनस फाइव, तो आप यहाँ रख देंगे minus five, okay, into x plus product of zeros कितना है, सिक्स, तो यहाँ पर रख देंगे सिक्स। कितना आसान है, आपको सिर्फ ये जो इक्वेशन है स्टैंडर्ड इक्वेशन है ये मालूम होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपका प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये आपका बन जाएगा फाइव एक्स प्लस सिक्स। अब बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, x square plus five x plus six. देखिए पहला ही ऑप्शन आपको मिल गया, this is correct, okay, and this is the answer for this problem. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। Divide the polynomial f of x is equal to three x square minus x cube minus three x plus five by the polynomial g of x is equal to x minus one minus x square and verify the division algorithm. तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये क्वेश्चन आपका 2020 में पूछा गया था लास्ट ईयर, ओके, थ्री मार्क का क्वेश्चन है और ये वो क्वेश्चन है जो सबसे मोस्ट अवेटेड है। मोस्ट अवेटेड क्यों है? क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम होती है, डाउट होता है कि किस तरीके से डिवाइड किया जाता है। मैक्सिमम बच्चों को नहीं पता कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। अगर आपको भी डिवाइड करना नहीं आता है तो कोई बात नहीं, मैं यहाँ पर आपको सिंपल तरीके से समझाऊंगा किस तरीके से पॉलिनोमियल्स को आप डिवाइड कर सकते हैं। ओके, तो देखिए जो CBSE board है वो आपको क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा झोल करके देगा, गड़बड़ करके देगा, और वो गड़बड़ क्या है आपको पहचानना है। देखिए यहाँ पर जो ऑर्डर है, ये जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ है। गड़बड़ क्या है, ऑर्डर देखिए यहाँ पर आपका एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स क्यूब है, तो जो बड़ा वाला पावर है एक्स का वो पहले आना चाहिए, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ओके, लास्ट में आपका कांस्टेंट आता है। इसी तरीके से जी ऑफ एक्स में आपको देखना है, यहाँ पर आपका एक्स का पावर वन है, यहाँ पर एक्स का पावर जीरो है, ओके, यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर पहले आएगा, then x आएगा, फिर उसके बाद माइनस वन आएगा, इसी तरीके से। तो आपको यहाँ पर करेक्ट करना है मॉडिफाई करके, f of x is equal to देखिए आपका ये हो जाएगा minus x cube, okay, plus three x square minus three x plus five, last में आपका कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। इसी तरीके से जी ऑफ एक्स को आप लिख लोगे, यहाँ पर लिखोगे माइनस एक्स स्क्वायर, इसके बाद प्लस एक्स, उसके बाद माइनस वन, ठीक है। अब आपको डिवाइड करना है, मेरी बात आगे समझ में, ये आपकी गड़बड़ थी, ये आपका झोल था, ये आपने करेक्ट कर लिया। अब आपको सॉल्व करना है। मैं बच्चों को हमेशा बोलता हूं कि क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आप क्वेश्चन को दो से तीन बार रीड जरूर कर लें, समझ लें, जिससे कि आपके उस क्वेश्चन के गलत होने के जो चांसेस हैं नेग्लिजिबल हो जाए। मेरी बात आ रही है समझ में? तो चलिए बच्चों अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। जिस तरीके से आप डिवाइड करते हैं नॉर्मल तरीके से, ठीक है, उसी तरीके से आपको यहाँ पर लिखना है। ओके, ये आपका क्या है, डिविडेंड है, इसको आप यहाँ पर लिखेंगे। ओके, आप लिख लीजिए minus x cube plus three x square minus three x plus five. Okay, और ये आपका डिवाइजर है, इसको आप यहाँ पर लिखेंगे minus x square plus x minus one. Okay, और जो नीचे आता है वो होता है आपका रिमाइंडर। ओके, और ये आपका क्वोशेंट होता है, आप यहाँ पर लिख लीजिए इस तरीके से, आपको याद रहेगा। ये आपका डिविडेंड है, डिविडेंड, ओके, और ये आपका डिवाइजर है, और यहाँ पर जो आपका नीचे आता है that is your remainder. Okay, and this is your quotient. Okay, C U O T I E N T. Okay, इस तरीके से आपको ये जो तरीका है वो याद होना चाहिए, कौन सा डिवाइजर है कौन सा डिविडेंड है। अब बच्चों मेरी बात को बहुत ध्यान से समझना। देखिए ये आपका डिवाइजर है, ओके, डिवाइजर का जो पहला टर्म है इसको आपको होल्ड करके रखना है, पकड़ के रखना है, ये आपके बार बार काम आएगा। ओके, अब जो पहला स्टेप है वो ध्यान से समझना। आपको माइनस एक्स स्क्वायर का कितने से मल्टीप्लाई करें कि डिविडेंड का जो पहला टर्म है माइनस एक्स क्यूब ये आ जाए। मेरी बात आ रही है समझ में? इनटू कितने से मल्टीप्लाई किया जाए तो x से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सो that कि आपका माइनस एक्स क्यूब आ जाए। मेरी बात आ गई समझ में? अब ये जो x से आपने मल्टीप्लाई किया है उसी को आप क्वोशेंट में यहाँ पर लिखेंगे। ओके, ये जो स्टेप है इसको आप लिखते जाना, नोट करते जाना। ओके, स्टेप वाइज मैं आपको समझा रहा हूँ बहुत अच्छे तरीके से। तो आपने जैसे यहाँ पर मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया आपका माइनस एक्स क्यूब। ओके, ये जो टर्म है इसको मैंने यहाँ पर लिखा है और ये जो x है इसको मैंने लिखा है यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करना है बच्चों, ये जो क्वोशेंट में आपका x आया है, मेरी बात को ध्यान से समझना, क्वोशेंट के अंदर जो x आया है, ठीक है, इसका मल्टीप्लाई करना है इस टर्म के साथ। Okay, plus x minus one, यानी कि यहाँ पर जो भी साइन होगा, चाहे वो आपका माइनस होगा, उससे भी आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मेरी बात को ध्यान से समझना, चाहे यहाँ पर माइनस का सिंबल होता उससे भी आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता। ओके, तो मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आएगा बच्चों, प्लस एक्स स्क्वायर, मैंने यहाँ पर क्या किया, प्लस एक्स माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई कर दिया किसका, एक्स का, तो आपके पास कितना आ गया, plus x square minus x. मेरी बात आ गई समझ में? आपके पास आ गया plus x square minus x. इसी टर्म को मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है, इस तरीके से। ओके, तो बच्चों अब क्या करोगे, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दोगे जैसा कि आप हमेशा करते हो। ओके, अब कर दोगे सब्ट्रैक्शन, माइनस माइनस जैसे ही आप करते हो तो ये टर्म बन जाएगा आपका प्लस का। ओके, और ये हो जाएगा कैंसिल, क्योंकि ये आपका माइनस का टर्म हो जाएगा माइनस एक्स क्यूब और ये हो जाएगा प्लस एक्स क्यूब। ओके, तो ये आपका कैंसिल हो गया। अब क्या करना है, ये टर्म आपका माइनस का रहेगा और यहाँ पर देखिए माइनस है, अगर मैं माइनस करता हूँ तो ये टर्म आपका प्लस का हो जाएगा। ओके, अब देखिए थ्री एक्स स्क्वायर में से आपको माइनस करना है माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर। मेरी बात आगे समझ में? अब देखिए माइनस थ्री एक्स और ये आपका प्लस एक्स, तो कितना होगा, माइनस टू एक्स हो जाएगा। मेरी बात आगे समझ में? अब क्या करना है बच्चों, ये जो प्लस फाइव है इसको भी आप यहाँ पर लिख लेंगे। ओके, प्लस फाइव। अब क्या करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस टर्म को आपको होल्ड करके रखना है, पकड़ के रखना है, अब दोबारा काम आएगी। ओके, अब देखिए कितना हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करें कि ये टर्म आ जाए आपकी, मेरी बात आ रही समझ में, कितने से मल्टीप्लाई करें कि ये टर्म आपकी निकल के आ जाए, यानी कि माइनस एक्स स्क्वायर के साथ कितने से मल्टीप्लाई किया जाए कि टू एक्स स्क्वायर निकल के आ जाए, तो आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा माइनस टू के साथ, तभी आपका आएगा माइनस टू एक्स स्क्वायर। मेरी बात आगे समझ में? तो यहाँ पर आप लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, और आपने कितने से मल्टीप्लाई किया, माइनस टू से, तो इस माइनस टू को आप लिख देंगे यहाँ पर। ओके, ये हो गया आपका x माइनस टू, ये आपका क्वोशेंट हो गया। मेरी बात आगे समझ में? अब आपको करना क्या है, इस माइनस टू का, इस माइनस टू का आपको मल्टीप्लाई करना है इसके साथ, okay, plus x minus one के साथ, तो कितना होगा जल्दी से बताइए, ये होगा आपका माइनस टू एक्स और ये हो जाएगा आपका, जल्दी बताइए, plus two. Okay, minus two into minus one that means plus two. Again आप यहाँ पर लाइन ड्रॉ करोगे, फिर माइनस करोगे, ओके, ये आपका टर्म बन जाएगा प्लस का और यहाँ पर आप करेंगे माइनस, तो देखिए ये आपकी जो टर्म है ये आपकी कैंसिल आउट हो जाएगी क्योंकि ये आपका प्लस का है और ये आपका माइनस का है, ठीक है। देखिए यहाँ भी ये आपका माइनस का टर्म है माइनस टू एक्स और ये आपका प्लस का टर्म है प्लस टू एक्स, तो ये भी आपका कैंसिल आउट हो जाएगा।
अब देखिए ये जो टर्म है आपका कितना है, five minus two, that means आपके पास जो रिमाइंडर बचेगा वो कितना बचेगा बच्चों, three. Three is the remainder for this problem. तो बच्चों अब आप डिवाइड तो कर चुके हो, अब आपको करना क्या है, सिंपली आपको वेरीफाई करना है। आपसे पूछा गया है and verify the division algorithm. तो इसको वेरीफाई करने के लिए आपको करना क्या है, देखिए जो आपका डिवाइजर होता है, ओके, जब आप इसको मल्टीप्लाई करते हो क्वोशेंट के साथ और ऐड करते हो अपना remainder plus remainder, R means remainder, तो आपको मिलता क्या है, इज इक्वल टू डिविडेंड। मेरी बात आ गई समझ में? आपको मिलता है डिविडेंड। तो आपको करना क्या है, आपको डिवाइजर लिखना है, क्वोशेंट लिखना है, दोनों को मल्टीप्लाई करना है, उसमें ऐड करना है रिमाइंडर, ओके, वो डिविडेंड के बराबर आना चाहिए। किस तरीके से आपको करना क्या है, देखिए जो आपका डिवाइजर है, डिवाइजर कितना है, माइनस एक्स स्क्वायर, आप यहाँ पर लिख लीजिए minus x square plus x minus one, इसको मल्टीप्लाई करना है क्वोशेंट के साथ, okay, that means x minus two, और प्लस करना है remainder, remainder is three is equal to dividend, ये आना चाहिए। अब यहाँ पर आप इसको मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, आपको क्या मिलेगा, ये जो टर्म है आपका डिविडेंड, यही आना चाहिए। मेरी बात आगे समझ में? तो आपके पास जो डिविडेंड है वो कितना आएगा, डिविडेंड निकल के आएगा आपके पास minus x cube plus three x square minus three x plus five, okay, और यही आपका वेरिफिकेशन है, ओके। ये जो आपका डिविडेंड यहाँ पर लिखा हुआ है यही यहाँ पर आना चाहिए, and this is the answer for this problem. तो चलिए बच्चों, अभी तक हमने दो टॉपिक्स को कवर कर लिया है, रियल नंबर्स और पॉलिनोमियल्स को। अब हम बात करेंगे pair of linear equations in two variables की। बात करते हैं इस क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, the value of k for which the system of equations x plus y minus four equal to zero and two x plus k y equal to three has no solution is, चार ऑप्शन आपके सामने है, minus two is not equal to two, तीसरा है थ्री और आखिरी है टू। ये क्वेश्चन लेटेस्ट पूछा गया था 2020 के अंदर वन मार्क के लिए, ओके। आपको फाइंड करना है k का वैल्यू। मेरी बात आ रही है समझ में? k का वैल्यू फाइंड करना है। ये जो इक्वेशन है two x plus k y equal to three, इसमें जो k है वो आपको फाइंड करना है, ओके। यहाँ पर जो k है ये आपको फाइंड करना है। For the system of equation has no solution, जिसका कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। और नो सॉल्यूशन के लिए आपको यहाँ पर जो मैंने लिखा है इसको आपको याद रखना है, ठीक है। ये इसका कंसेप्ट है, ये आपको याद होना चाहिए। इसी को हम अप्लाई करने वाले हैं।
अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, स्टैंडर्ड इक्वेशन के साथ इनको कंपेयर करना है। मेरी बात आ रही है समझ में? यहाँ पर जो आपका पहला इक्वेशन है वो क्या है, x plus y minus four is equal to zero. अगर मैं इस इक्वेशन को इस इक्वेशन के साथ कंपेयर करूं तो आपका ए वन क्या होगा, बी वन क्या होगा और सी वन क्या होगा। ए वन होगा आपका वन, यहाँ पर जो कोफिशिएंट है वो आपका वन है, ओके। बी वन का वैल्यू क्या होगा, बी वन का वैल्यू भी वन होगा, ओके। वाई के साथ जो कोफिशिएंट है वो आपका वन है। सी वन का वैल्यू क्या होगा, सी वन का वैल्यू होगा माइनस फोर, ओके। इसी तरीके से जो आपका दूसरा इक्वेशन है उसको भी कंपेयर करेंगे, टू एक्स प्लस के वाई। अब यहाँ पर थ्री को आप यहाँ पर ले आएंगे, okay, minus three is equal to zero. अब आपको कंपेयर करना है इस इक्वेशन के साथ जो दूसरा इक्वेशन है, ओके। तो ए टू का वैल्यू कितना होगा बच्चों, टू होगा, ओके। और आपका बी टू का वैल्यू कितना होगा, बी टू का वैल्यू होगा के, ओके। और सी टू का वैल्यू कितना होगा, सी टू का वैल्यू होगा आपका minus three, okay. I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। देखिए अभी तक हमने कुछ किया ही नहीं है, सिर्फ कंपेयर किया है, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है उसके साथ कंपेयर किया है। अब इस कंसेप्ट को हम अप्लाई करेंगे, ओके। ये आपकी कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। किस तरीके से, आपको सबसे पहले निकालना है A one upon A two, okay. A one upon A two, देखिए किस तरीके से निकालोगे, ए वन और ए टू का वैल्यू आपको पुट करना है। ए वन का वैल्यू वन है और ए टू का वैल्यू टू। मेरी बात आगे समझ में। अब आपको सी वन और सी टू चेक कर लेना है, ओके। लेट से सी वन और सी टू का वैल्यू यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। तो सी वन का वैल्यू माइनस फोर है और सी टू का वैल्यू माइनस थ्री, ओके। तो माइनस से माइनस आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, आपके पास वैल्यू कितना आएगा, C one upon C two is equal to four upon three. अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पर लिखा हुआ है कि A one upon A two should not be equal to C one upon C two and B one upon B two also should not be equal to C one upon C two. क्या ये कंडीशन यहाँ पर सेटिस्फाई होती है? मेरी बात को ध्यान से समझिए। A one upon A two is not equal to C one upon C two. जो ये वाला केस है हमारा, क्या ये सेटिस्फाई होता है? जो आपकी यहाँ पर वैल्यूज हैं A one upon A two की कितनी है बच्चों? आप यहाँ पर थोड़ा ध्यान दें, A one upon A two का वैल्यू वन अपॉन टू है, ओके, और C one upon C two का वैल्यू फोर अपॉन थ्री है। तो यहाँ पर हमने लिख के देख लिया, क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है? क्या दोनों इक्वल हैं? नहीं है, ओके। तो that means ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई हो चुकी है नो सॉल्यूशन के लिए। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा और ध्यान से समझें। आपको फाइंड करना है के का वैल्यू, इसका सिंपल सा मतलब आपको फाइंड करना है बी टू का वैल्यू, ओके। और बी टू का वैल्यू फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं A one upon A two is equal to B one upon B two. जो आपका यहाँ पर रिलेशन है इसको ही मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब यहाँ से होगा क्या, आप बी टू का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ओके, तो ए वन और ए टू का वैल्यू आपको मालूम है वन अपॉन टू। ओके, तो यहाँ पर आप लिखिए ए वन अपॉन ए टू का value one upon two is equal to B one upon B two. तो बी वन का वैल्यू आपको मालूम है वन है। ओके, और आपका जो बी टू है वो क्या है, वो के है आपका। ठीक है, अब यहाँ से करेंगे क्या, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो होगा क्या, के का वैल्यू आपके सामने आ जाएगा, दैट मीन्स टू। ओके, तो के का वैल्यू आपने फाइंड कर लिया टू। बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, father's age is three times the sum of ages of his two children. After five years later his age will be twice the sum of ages of two children. Find the age of the father. ये क्वेश्चन पूछा गया था CBSE board 2019 में। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। बच्चे जो मैक्सिमम गलती करते हैं वो क्या है, क्वेश्चन को ढंग से ना पढ़ना, रीड ना करना, उसी की वजह से आपकी ज़्यादातर गलतियां होती हैं। तो आपको करना क्या है, जब इस तरह का क्वेश्चन होगा तो आपको कम से कम दो से तीन बार इस क्वेश्चन को पढ़ना है, थोड़ा होल्ड करना है, रुकना है, भागना नहीं है। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो आपकी रेस है वो किसी और के साथ नहीं है, अपने आप के साथ है। तो आपको थोड़ा सा रुकना है, ठीक है, टाइम देना है क्वेश्चन के ऊपर, जिससे कि आपका आंसर जो है वो करेक्ट आए। तो चलिए बच्चों अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए आपको यहाँ पर फादर्स एज निकालनी है और क्या निकालना है, आपको sum of the ages of his two children निकालना है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि फादर और दो बच्चे, तो यानी तीन हो गए, तो हमको तीन यहाँ पर वेरिएबल लेने पड़ेंगे एक्स वाई जेड। ऐसा नहीं करना है, मेरी बात को ध्यान से समझो। फादर्स एज और सम ऑफ द एजेस, तो ठीक है, यहाँ पर आपके दो ही वेरिएबल होंगे, एक होगा फादर्स एज के लिए और दूसरा होगा सम ऑफ एजेस, ठीक है, ऑफ हिज टू चिल्ड्रन। अब बच्चों जैसा कि आप जानते हैं आपको ये दो चीजें निकालनी है, फादर्स एज और सम ऑफ द एजेस। तो इन दोनों को आपको लेट करना पड़ेगा। लेट करने में आपका कुछ नहीं जाता, तो आप लेट कर लीजिए, ठीक है, आप लिखेंगे तो यहाँ पर आप फादर की एज को एक्स मान लेंगे और बच्चों की जो एज है सम होकर जो आई है, ठीक है, उसको आप वाई मान लेंगे। तो आप यहाँ पर लिखेंगे, तो यहाँ पर आप इस तरीके से लिख सकते हैं, let the age of father be X and sum of the ages of his two children be Y. तो आपका ये ईयर्स में होगा, ओके, तो यहाँ पर आप लिख देंगे X years and Y years, okay. अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, इस तरह के क्वेश्चंस में जनरली आपकी दो इक्वेशंस फॉर्म होती हैं, ठीक है, जहां से आप x और y का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। जो पहला आपका स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आपकी पहली इक्वेशन यहीं से बन जाएगी, फादर्स एज, ओके, जो फादर की एज है वो कितनी है, तीन गुना है किसके, the sum of ages of his two children. तो आप यहाँ पर लिख देंगे जो फादर का एज है, ओके, फादर्स एज कितना है बच्चों, जल्दी से बताइए। वो आपका तीन गुना है किसके, sum of the ages of his two children, यानी कि थ्री इंटू वाई के। ओके, और फादर का जो एज है वो है x, that means x is equal to three Y. तो ये आपका पहला इक्वेशन होगा। तो बच्चों यहाँ पर मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझिए। आफ्टर फाइव ईयर्स, ठीक है, हम यहाँ पर लिख लेते हैं आफ्टर फाइव ईयर्स क्या होगा। आफ्टर फाइव ईयर्स, अभी फिलहाल जो फादर की एज है वो एक्स है, तो आफ्टर फाइव ईयर्स कितना हो जाएगा, जल्दी से बताइए। Father's age, okay, after five years, अभी एक्स है तो पांच साल बाद होगा x plus five, x plus five years. Okay, इतनी बात आगे समझ में आपको। अब इसके बाद समझने वाली बात यह है, after five years later his age will be twice the sum of ages of two children. Okay, कितना होगा, जो फादर का एज है यानी कि x प्लस फाइव, ये कितना होगा, किसके बराबर है, क्वेश्चन में गिवन है twice the sum of ages, okay, is equal to twice, twice हमने यहाँ पर टू लिख दिया, ओके, टू से मल्टीप्लाई करना है तो कितना होगा, मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। Sum of ages of two children, अब मान लीजिए ए और बी दो बच्चे हैं, दो चिल्ड्रन हैं, ओके, तो इसमें पांच साल आपको ऐड करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर बोला गया था आफ्टर फाइव ईयर्स, तो इसकी एज में भी आपको प्लस फाइव करना पड़ेगा और इसकी एज में भी प्लस फाइव करना पड़ेगा, तो ये हो गया आपका प्लस टेन। और यहाँ पर जो एज थी बच्चों की वो क्या थी, वाई थी, ओके, तो जो आप यहाँ पर लिखेंगे वो क्या लिखेंगे, वाई प्लस टेन। मेरी बात आ रही समझ में? दस साल ऐड होगा, बच्चों की जो एज है, जो सम था उसमें टेन ईयर्स ही तो ऐड होगा। अब बच्चों चलिए दोबारा से ये जो स्टेटमेंट है इनको पढ़ते हैं। Father's age is three times the sum of ages of his two children. आपने माना था फादर का एज एक्स है और बच्चों की एज है वाई, ओके, जो फादर की एज है वो कितनी है, three times the sum of ages of his two children, यानी थ्री इंटू वाई, ओके, ये आपका पहला इक्वेशन था। आफ्टर फाइव ईयर्स की जब हम बात करेंगे तो फादर की एज में आप पांच साल ऐड कर दोगे, एक्स प्लस फाइव, पहले एक्स थी अभी एक्स प्लस फाइव हो जाएगी, ओके। अब देखिए बच्चों की एज में क्या होगा, बच्चों की एज पहले वाई थी, बच्चे दो हैं तो दोनों बच्चों की एज में प्लस फाइव प्लस फाइव होगा, दैट मीन्स प्लस टेन हो जाएगा। तो बच्चों की एज पहले वाई थी अभी वाई प्लस टेन हो जाएगी, ओके। और यहाँ पर जो लिखा हुआ है after five years later his age will be twice the sum of ages of two children, तो आपकी ये इक्वेशन निकल के आती है, ओके। जो फादर की एज है वो कितनी है, twice of the ages of the two children. तो बच्चों आई होप आपको ये जो थ्योरी है ये समझ में आ चुकी होगी किस तरीके से आपको दो इक्वेशन फॉर्म करनी है। ये पहली इक्वेशन है, ये आपकी दूसरी इक्वेशन है, ओके। इसको हम यहाँ पर सिंप्लीफाई कर लेते हैं, x plus five is equal to, okay, two y plus twenty, okay. अब यहाँ पर आप लिख लेंगे x minus two y is equal to twenty minus five, that means x minus two y is equal to fifteen. ये आपकी सेकेंड इक्वेशन है। ओके, यही आपकी चल रही है। आपको करना क्या है, x का वैल्यू आप यहाँ पर पुट कर दें। ओके, x का वैल्यू अगर यहाँ पर पुट करते हैं, आप यहाँ पर लिखेंगे put value of x in equation second. Okay, तो क्या हो जाएगा, three y, three y minus two y is equal to fifteen. तो three y minus two y आपका y हो जाएगा, तो y का वैल्यू आपका फिफ्टीन हो जाएगा। ओके, और जैसे ही आपका y का वैल्यू आता है तो आप इसको इक्वेशन वन में पुट कर दोगे। Okay, put value of y is equal to fifteen in equation one. तो जैसे ही आप इसमें पुट करते हैं तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री इंटू फिफ्टीन। ओके, तो x का वैल्यू आपके पास आ जाएगा फोर्टी फाइव ईयर्स। मेरी बात आ गई समझ में? x का वैल्यू यानी कि जो फादर की एज है वो आपके पास निकल के आ गई forty five years. If four is the zero of the cubic polynomial x cube minus three x square minus ten x plus twenty four, find its other two zeros. तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको एक क्यूबिक पॉलिनोमियल गिवन है, ओके, और टू जीरोज आपको फाइंड करनी है, एक जीरो आपको गिवन है, तो इसका सिंपल सा मतलब है आपका फैक्टर हो जाएगा x minus फोर। ओके, इसी से आपको डिवाइड करना है इस क्यूबिक पॉलिनोमियल को, ठीक है, x cube minus three x square minus ten x. यहाँ पर करना क्या है, जो आपका क्वोशेंट निकल के आएगा, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन की फॉर्म में, वहीं से आपके दो बाकी जीरोस निकल के आ जाएंगे। मेरी बात आ गई समझ में? तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट आपको सॉल्व करके दिखा देता हूँ। अब देखिए ये जो क्वोशेंट है आपका, यहाँ पर आपको जीरोस फाइंड करना है। किस तरीके से करोगे, एक्स स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पर देखिए वन है आपका, अब यहाँ पर आपको वन इस तरीके से लाना है कि दो टर्म्स को, दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करने के बाद आपका सिक्स आ जाए और ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपका वन आ जाए। तो किस तरीके से आएगा, थ्री माइनस टू, तो दो नंबर आपको लेने हैं, थ्री और टू हम ले सकते हैं, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आ जाएगा और थ्री माइनस टू करेंगे तो वन आ जाएगा, या फिर हम कह सकते हैं प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर आप लिखेंगे माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका x square plus three x minus two x minus six. अब देखिए यहाँ से आप ले सकते हैं एक्स कॉमन, तो ये हो जाएगा आपका x plus three और माइनस आपका कॉमन हो जाएगा और टू भी कॉमन हो जाएगा, तो अंदर आपके पास बचेगा x plus थ्री। ओके, तो that means x plus three आप कॉमन ले लेंगे, यहाँ पर बचेगा x minus two. तो बच्चों फाइनली आप बोल सकते हैं कि जो आपके बाकी टू जीरोज हैं वो कौन से होंगे, x is equal to minus three and x is equal to plus two, ये आपके बाकी दो जीरोज होंगे। And this is the answer for this problem. Determine graphically the coordinates of the vertices of a triangle. The equations of whose sides are given by 2y minus x is equal to 8, 5y minus x is equal to 14 and y minus 2x is equal to 1. तो बच्चों ये क्वेश्चन बहुत आसान है, आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर आपको ग्राफिकली एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है, ठीक है, और जो उनके कोऑर्डिनेट्स हैं उनको आपको यहाँ पर बताना है कि कोऑर्डिनेट क्या होंगे। इक्वेशन आपको गिवन है, जैसे इस ग्राफ के अंदर एक ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे, ठीक है, इस तरीके से मान लीजिए ये पहला लाइन होगा पहले इक्वेशन के लिए, दूसरी के लिए कुछ इस तरीके से होगा, ठीक है, और तीसरी इक्वेशन के लिए इस तरीके से होगा। तो ये आपका एक ट्रायंगल बनता है। अब मान लीजिए जो आपका ये वाला है ये आपका एक वर्टिसेस है, ये आपका वर्टेक्स है, ये आपका वर्टेक्स है और ये आपका वर्टेक्स है, ये जो पॉइंट है, ठीक है, और यही आपको फाइंड करने हैं। जो कोऑर्डिनेट्स होंगे इस वर्टेक्स पर, ठीक है, ये आपके तीन वर्टिसेस होंगे, तो वही आपको फाइंड करने हैं। तो चलिए हम देखते हैं किस तरीके से आप इस इक्वेशन की मदद से, ये जो तीन इक्वेशन हैं इनकी मदद से कैसे आप इन कोऑर्डिनेट्स को फाइंड कर सकते हैं। आपको सिंपली करना क्या है, सबसे पहले जो पहली इक्वेशन है उसको आप लिख लें टू वाई, जैसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ two y minus x is equal to eight, okay, और यहाँ पर एक छोटा सा डब्बा बना के रखना है, यहाँ पर एक छोटा सा एक डब्बा बना के रखना है, एक छोटा सा बॉक्स, रेक्टेंगुलर बॉक्स, ओके, जिसमें सबसे पहले लिखना है आपको x और y। मेरी बात आगे समझ में। अब आपको करना क्या है, आप x को पकड़ लें, x को पकड़ने के बाद जो x का वैल्यू है आप चेंज करते रहें, आप जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो लेट से मैंने जीरो रख लिया, तो जीरो के बाद y का वैल्यू कुछ आएगा, तो y का वैल्यू क्या आएगा, अगर x का वैल्यू मैं यहाँ पर जीरो रखता हूँ तो y का वैल्यू आएगा फोर, ओके। इसी तरीके से जो नेक्स्ट वैल्यू होगा थोड़ा सा आप बड़ा रखें, ऐसा नहीं है जीरो पॉइंट फाइव रख दिया, आपको थोड़ा सा बड़ा वैल्यू लेना है सो that कि आपका एक ट्रायंगल ढंग से बन सके, ओके। लेट से यहाँ पर मैं वैल्यू लेता हूँ टू, तो टू लेने पर x का वैल्यू टू लेने पर y का वैल्यू कितना आएगा फाइव। इसी तरीके से अगर मैं x का वैल्यू लेट से कोई माइनस का वैल्यू लेता हूँ माइनस फोर, तो यहाँ पर जो वैल्यू होगा आपका वो आएगा टू, ओके। तो चलिए तीन वैल्यू काफ़ी हैं। इसी तरीके से जो आपका नेक्स्ट इक्वेशन है उसके लिए हम सॉल्व कर लेते हैं, ओके। इसी तरीके से यहाँ पर भी आपको लेना है।
तो बच्चों अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। जब आपका ये सारा काम कंप्लीट हो जाए, जब बॉक्स आपका सारा कंप्लीट हो जाए तीनों इक्वेशंस के लिए, अब आपको करना क्या है, जो आपका ट्रायंगल है, ठीक है, तीन लाइन से बना है, ओके, तो वन बाय वन हर इक्वेशन के लिए आपको लाइन ड्रॉ करना है। ये जो ग्राफ दिख रहा है आपको, ठीक है, ये आपका एक्स एक्सिस है और ये आपका वाई एक्सिस है, ओके। किस तरीके से करोगे, देखिए ये जो आपका बॉक्स है यहाँ पर आपको देखना है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब x का वैल्यू ज़ीरो है तो उस टाइम पर y का वैल्यू फोर होना चाहिए, ठीक है। जब आपका x का वैल्यू ज़ीरो है तो ज़ीरो आपका यहाँ पर होगा ओरिजिन पर, ठीक है, तो उस टाइम पर y का वैल्यू फोर है, तो y के लिए आप यहाँ पर जाएंगे, ओके। अब देखिए जिस टाइम पर x का वैल्यू टू है उस टाइम पर y का वैल्यू फाइव है, जिस टाइम पर x का वैल्यू टू है उस टाइम पर y का वैल्यू फाइव है, ओके। तो इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से आपको बेटर समझ में आएगा। तो यहाँ पर आप इसको दिखा सकते हैं, ठीक है, जहाँ पर ये इंटरसेक्ट करता है इस तरीके से। अब देखिए जिस पॉइंट पर आपका x minus four है उस टाइम पर y का वैल्यू टू है। जब x का वैल्यू माइनस फोर है तो माइनस के लिए आप इधर जाएंगे लेफ्ट में, ठीक है, पॉजिटिव के लिए आप राइट में जाते हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे जब आपका x का वैल्यू माइनस फोर है उस टाइम पर y का वैल्यू टू है, ओके, यहाँ पर, ठीक है। तो आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ओके, इस तरीके से मैं डॉटेड लाइन दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप इसको दिखा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर इन तीनों पॉइंट को मैं कनेक्ट करूं, इन तीनों डॉट्स को मैं कनेक्ट करूं तो आपका एक लाइन ड्रॉ हो जाएगा। मेरी बात आगे समझ में? चलिए यहाँ पर हम इस लाइन को कंप्लीट कर लेते हैं, इस लाइन को हम कंप्लीट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। ये आपका पहला लाइन कंप्लीट हो चुका है, मेरी बात आगे समझ में? तो चलिए बच्चों आपका फर्स्ट लाइन कंप्लीट हो चुका है ट्रायंगल के लिए, ओके। अब हम मूव करते हैं सेकंड लाइन पर, that mean second equation पर। तो यहाँ पर किस तरीके से ड्रॉ करेंगे, इन द सेम मैनर जैसे हमने फर्स्ट में किया है उसी तरीके से आप यहाँ पर करेंगे। अब देखिए इसी तरीके से आप थर्ड लाइन के लिए भी ड्रॉ कर सकते हैं। उससे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए कि जो आपका लाइन है वो किस तरीके से बनेगा। जो आपका लाइन है वो आपका कुछ इस तरीके से बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर तीनों डॉट्स को मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। पहला डॉट आपका ये वाला था, दूसरा ये वाला और तीसरा आपका ये सेम था, ठीक है। अब देखिए इसी तरीके से आप थर्ड लाइन के लिए भी ड्रॉ कर सकते हैं।
तो ये तीन लाइन आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। तो आपका ट्रायंगल यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। ये आपका ट्रायंगल है, ठीक है, ये वाला कोऑर्डिनेट आपके ये वाले होंगे। एक तो ये है आपका, लेट से ये आपका कोऑर्डिनेट ए है, ये आपका कोऑर्डिनेट बी है और ये आपका कोऑर्डिनेट सी है, ठीक है, ये आपका ए है। तो ये क्या होगा, एक्स और वाई का वैल्यू इस पॉइंट पर क्या है, इस पॉइंट पर, इस वर्टेक्स पर एक्स और वाई का वैल्यू क्या है और यहाँ पर एक्स और वाई का वैल्यू क्या है, ये आपको बताना था। बहुत सिंपल है। तो यहाँ पर जो वैल्यू है, एक्स का वैल्यू जल्दी से बताइए, एक्स का वैल्यू है माइनस फोर, एक्स का वैल्यू है माइनस फोर और वाई का वैल्यू टू। तो जो पहला कोऑर्डिनेट है वो आपका ये हो गया minus four comma two. B, B पर आते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, एक्स का वैल्यू है टू, एक्स का वैल्यू यहाँ पर कितना है बच्चों टू, ओके, और वाई का वैल्यू फाइव, तो टू कॉमा फाइव ये आपका सेकेंड कोऑर्डिनेट हो गया। और यहाँ पर जो आपका थर्ड वर्टेक्स है इसका क्या होगा, यहाँ पर x का वैल्यू वन है, ओके, और y का वैल्यू देखिए ये आपका थ्री है, ओके, तो one comma three is your third coordinate. तो ये आपके तीन कोऑर्डिनेट हो गए। इसी तरीके से आपको ये सॉल्व करना है। So this is the answer for this problem. चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The boat goes 30 kilometre upstream and 44 kilometre downstream in 10 hours. In 13 hours it can go 40 kilometre upstream and 55 kilometre downstream. Determine the speed of stream and that of the boat in still water. ये क्वेश्चन पूछा गया था CBSE board 2019 में। चलिए अब समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए, सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि अपस्ट्रीम क्या होता है और डाउनस्ट्रीम क्या होता है। यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ कि डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम में क्या डिफरेंस है। मान लीजिए ये एक रिवर है और उसमें ये बोट है, ओके, जो बोट का डायरेक्शन है वो इस तरफ है और जो स्ट्रीम है, पानी है, ठीक है, फ्लो ऑफ वाटर, वो भी सेम डायरेक्शन में है, तो इसे हम कहेंगे डाउनस्ट्रीम, ओके। बात करें अपस्ट्रीम की, तो बच्चों इस केस में जो बोट है उसका डायरेक्शन तो सेम रहेगा जैसे डाउनस्ट्रीम में था, लेकिन यहाँ पर जो पानी का डायरेक्शन है, ओके, जो स्ट्रीम का डायरेक्शन है वो जस्ट अपोजिट होगा। I hope आपको समझ में आ चुका है कि डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम में क्या डिफरेंस है। अब देखिए क्वेश्चन में आपको बोला गया है the boat goes 30 kilometre upstream, okay, 30 kilometre upstream में ट्रेवल करता है बोट और 44 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम में, कितनी देर में, 10 आवर्स में। इसी तरीके से 13 आवर्स में it can go 40 kilometre upstream and 55 kilometre downstream. अब आपको फाइंड करना है speed of the stream and that of the boat in still water. तो बच्चों इसका सिंपल सा मतलब है, आपसे पूछा गया है कि स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या होगी और स्पीड ऑफ बोट क्या होगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लेट कर लेंगे। ओके, आपको लेट करना है speed of stream and speed of boat. तो सबसे पहले हम लिखेंगे let the speed of boat, इसको हम मान लेते हैं x। ओके, इसी तरीके से आपको स्पीड ऑफ स्ट्रीम यहां पर लेट करना है, इसको हम मान लेंगे y। ओके, और हाँ बच्चों, ये जो स्पीड है ये होगी आपकी किलोमीटर पर आवर में। ओके, इसी तरीके से आप यहाँ पर भी लिख देंगे। बच्चों इस क्वेश्चन में ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर कुछ टर्म्स यूज की गई हैं, जैसे स्पीड हो गया, ठीक है, 44 किलोमीटर यानी कि ये डिस्टेंस हो गया, 10 आवर्स तो ये टाइम हो गया। तो यहाँ पर सिंपली आपको यूज करना है एक फॉर्मूला। ओके, अगर आपको टाइम निकालना है तो आप क्या लिखते हैं बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, अगर हम स्पीड निकालें बोट की डाउनस्ट्रीम वाले केस में तो क्या होगी, x प्लस वाई। मेरी बात आ रही है समझ में, क्योंकि ये दोनों एक ही डायरेक्शन में है। ओके, स्पीड ऑफ बोट और स्पीड ऑफ स्ट्रीम दोनों यहाँ पर ऐड हो जाएंगी। अगर हम बात करें अपस्ट्रीम वाले केस में स्पीड ऑफ बोट क्या होगी, तो इस केस में ये होगी x माइनस वाई, क्योंकि यहाँ पर जो स्ट्रीम है वो अपोजिट डायरेक्शन में है, इसलिए हमने यहाँ पर माइनस किया है। मेरी बात आ रही समझ में? तो यहाँ पर हम लिख देंगे स्पीड ऑफ बोट, तो इस केस में ये होगी x plus y kilometre per hour. Okay, इसी तरीके से आप लिखोगे स्पीड ऑफ बोट, इसको भी आप लिखोगे किलोमीटर पर आवर। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, जो आपकी पहली इक्वेशन बनेगी वो यहां से यहां तक बनेगी। Okay, the boat goes 30 kilometre upstream and 44 kilometre downstream in 10 hours, यानी कि आपको ये इक्वेशन यूज करनी है, time is equal to distance upon speed. इस तरीके से कैसे यूज करोगे, देखिए यहां पर आपको क्या लिखना है, time taken to cover 30 kilometre upstream, कितना टाइम लगेगा, टाइम टेकन अगर हम निकाल लें तो क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। ओके, तो डिस्टेंस कितना होगा बच्चों, कितना कवर किया है, 30 किलोमीटर। बात करें स्पीड की अपस्ट्रीम वाले केस में, तो ये बोट की जो स्पीड है वो होगी आपकी x minus y divided by x minus y. तो इन द सेम मैनर आप लिखोगे डाउनस्ट्रीम के लिए। Okay, time taken.
तो बच्चों इस केस में time taken to cover 44 kilometre downstream, ये क्या होगा? टोटल डिस्टेंस है आपका 44 किलोमीटर, ओके, तो आप इसको यहाँ पर लिखोगे 44, और इस केस में जो स्पीड होगी डाउनस्ट्रीम वाले केस में वो होगी x plus y, okay, divided by x plus y. बच्चों जल्दी से आप इसको नोट कर लीजिए या फिर ले सकते हैं इसका स्क्रीनशॉट, ओके। मैं इस सबको यहाँ पर रब करने वाला हूँ क्योंकि नेक्स्ट पार्ट यहाँ पर सॉल्व करना है, ओके। जल्दी से इसको लिख लीजिए। तो बच्चों अब तक आपने देखा 30 किलोमीटर और 44 किलोमीटर के लिए हमने यहाँ पर टाइम टेकन निकाल लिया था, ओके। अब यहाँ पर हम टोटल टाइम ले लेंगे। यही फॉर्मूला आपको यूज करना है। किस तरीके से आप लिखेंगे टाइम, ओके, कौन सा वाला, 30 किलोमीटर के लिए, ओके, जो 30 किलोमीटर वाला टाइम है वो लिखेंगे प्लस जो 44 किलोमीटर वाला टाइम है, ओके। मैं यहाँ पर आपको छोटा सा तरीका बता रहा हूँ किस तरीके से आप इसको याद रखोगे, is equal to total time, ठीक है। ये आपका टोटल टाइम है और टोटल टाइम आपको मालूम है 10 आवर्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो टाइम था वो कितना था बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे। डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी कि 30 अपॉन एक्स माइनस वाई प्लस, अब यहाँ पर जो 44 के लिए था वो कितना था बच्चों, 44 अपॉन एक्स प्लस वाई। यहाँ पर आपको गिवन है total time, that means 10 hours, तो 10 को आप यहाँ पर लिख देंगे। इस तरीके से आपको एक्सपेंड करना है। मेरी बात आगे समझ में। अब बच्चों इसको हम बोल देंगे equation number 1। In the same manner यहाँ पर जो स्टेटमेंट लिखी हुई है, in 13 hours it can go 40 kilometre upstream and 55 kilometre downstream, तो इसके लिए भी आपको सेम इक्वेशन बनानी है। किस तरीके से बनेगी बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे। देखिए ये आपका 40 किलोमीटर है, 40 किलोमीटर आपका अपस्ट्रीम वाला केस है, तो 40 अपॉन एक्स माइनस वाई हो जाएगा प्लस, अब यहाँ पर देखिए 55 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम, तो 55 अपॉन एक्स प्लस वाई हो जाएगा, ओके। और टोटल टाइम आपको गिवन है कितना है, 13 आवर्स, ओके। अब देखिए कितना आसान हो गया, ये आपकी हो गई सेकेंड इक्वेशन। तो बच्चों आपने देखा यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, ये formula time is equal to distance upon speed, इसी को यहाँ पर हमने लिखा है। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, अगर आप इस तरीके से यहाँ पर इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। एक सिंपल सा मैं तरीका बताता हूँ, एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ। आपको करना क्या है, यहाँ पर देखो कॉमन क्या है, दोनों ही इक्वेशन के अंदर कॉमन है आपका 1 अपॉन एक्स माइनस वाई और 1 अपॉन एक्स प्लस वाई। इसको आप मान लेंगे u, okay, इसको मान लेंगे v। अब बच्चों ऐसा करने से होगा क्या, ये जो इक्वेशन है ये कन्वर्ट हो जाएगी आपकी 30 u plus 44v is equal to 10, okay. और ये जो इक्वेशन है ये बन जाएगी आपकी 40u plus 55v is equal to thirteen. देखो यहाँ पर आपने इन इक्वेशंस को सिंप्लीफाई कर लिया। अब बच्चों इन दोनों इक्वेशन को आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं, सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ओके, u और v का वैल्यू आप निकाल लेंगे। मेरी बात आ रही समझ में? इस तरीके से रखकर, ओके, यहाँ पर इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर जो u और v का वैल्यू आएगा उसको मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख रहा हूँ to save some time. Okay, u का जो वैल्यू है वो आएगा आपका वन अपॉन फाइव और जो v का वैल्यू है वो आएगा वन अपॉन इलेवन। ओके, तो बच्चों जैसे ही आपके पास u और v का वैल्यू आ जाता है उसके बाद आपको करना क्या है, कुछ भी नहीं करना है। देखिए u का वैल्यू यहाँ पर आपको सिंपली पुट करना है, जो आपने लेट किया था कि one upon x minus y is equal to u और one upon x plus y is equal to v, यहाँ पर सिंपली पुट करना है। ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा x minus y is equal to five आ जाएगा। ओके, और यहाँ पर आ जाएगा x plus y is equal to, ये आपका आ जाएगा इलेवन। ओके, तो यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं। X minus y is equal to आपका फाइव है, ठीक है, ये आपका x minus y is equal to five है और x plus y is equal to eleven है। Okay, x plus y is equal to eleven. Okay, तो ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बचेगा आपका two x is equal to plus कर लेंगे सिक्सटीन, तो x का वैल्यू आपके पास आ जाएगा एट। ओके, और जैसे ही आपके पास x का वैल्यू आ जाता है तो आप यहाँ पर किसी भी इक्वेशन में x का वैल्यू पुट कर देंगे और y का वैल्यू भी आ जाएगा। तो y का वैल्यू आपके पास आ जाएगा थ्री। ओके, इक्वेशन वन में आप पुट करके देख लीजिए। ओके, जो x का वैल्यू है यहाँ पर हम रख देते हैं एट। ओके, तो y का वैल्यू हो जाएगा eight minus five is equal to three. तो बच्चों इस तरीके से हमने फाइंड कर लिया speed of boat in still water, जिसको हमने x माना था, स्टार्टिंग में लेट किया था। ओके, और y को माना था हमने स्पीड ऑफ स्ट्रीम, जो कि आपका निकल के आ चुका है three. And these are the answers for this problem. अब बच्चों हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Find the nature of roots of the quadratic equation two x square minus four x plus three is equal to zero. ये क्वेश्चन CBSE board 2020 में पूछा गया था, वन मार्क का क्वेश्चन है। ओके बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए, अगर आपको फाइंड करना है नेचर ऑफ रूट्स तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए डिस्क्रिमिनेंट। ओके, डी का वैल्यू आपको मालूम होना चाहिए। ये किस तरीके से फाइंड करते हैं, d is equal to b square minus four a c. अगर d का वैल्यू लेस देन जीरो है तो क्या होगा, no real root exist. Okay, अगर d का वैल्यू जीरो है तो that means two equal real roots existed. Okay, अगर d का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब है two distinct, two different real roots are there. तो बच्चों इसको सॉल्व करने के लिए आपको स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। ओके, कंपेयर करने के लिए a x square plus b x, okay, plus c is equal to zero. अब आपको मालूम है a क्या है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, b क्या है, x का कोफिशिएंट, c क्या है, कांस्टेंट। मेरी बात आ रही समझ में? तो यहाँ से आप a b c का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। ओके, ये जो two x square minus four x plus three is equal to zero है, तो यहाँ पर a का वैल्यू आ गया आपके पास टू, ओके, b का वैल्यू आ गया माइनस फोर और c का वैल्यू हो गया थ्री। अब बच्चों सिंपली आपको ये जो फॉर्मूला है इसमें इन सभी वैल्यूज को पुट करना है। ओके, बहुत आसान है। D is equal to b square minus four a c. Okay, तो बी स्क्वायर कितना हो जाएगा, माइनस फोर है तो ये हो जाएगा आपका sixteen minus four a into c, that means two into three, ये हो जाएगा आपका सिक्स। ओके, तो sixteen minus four into six ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर d का वैल्यू आ जाएगा माइनस एट। अब मुझे बताइए कि इसका नेचर क्या होगा, जल्दी से बताइए। अब बच्चों d is equal to minus eight आने का क्या मतलब है, d is not greater than zero, ठीक है, ये आपका सेटिस्फाई नहीं करता है। D is not equal to zero, okay, इसका सिंपल सा मतलब है d is less than zero, तो ये कंडीशन आपकी सेटिस्फाई करती है। ये जो इक्वेशन है हैज नो रियल रूट, तो आप क्या लिखोगे, सिंस, तो इसका सिंपल सा मतलब है so the given equation has no real root and this is the answer for this problem. अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। If x is equal to three is one root of the quadratic equation x square minus two k x minus six is equal to zero, then find the value of k। तो k का वैल्यू आपको फाइंड करना है। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2018 में। ओके, वन मार्क का क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। देखिए बहुत सिंपल है, x का वैल्यू आपको गिवन है, ओके, एक रूट आपको गिवन है, तो सिंपली करना क्या है, k का वैल्यू फाइंड करने के लिए ये जो आपका इक्वेशन है, ओके, एफ ऑफ एक्स, ये आपका जीरो के बराबर होता है, that means x square minus two k x minus six is equal to zero. तो यहाँ पर आपको पुट करना है x का वैल्यू। मेरी बात आ रही है समझ में? x का वैल्यू आप थ्री पुट कर देंगे, put x is equal to three, okay, तो ये हो जाएगा आपका three to the power two minus two k into three minus six is equal to zero. तो ये हो जाएगा आपका नाइन माइनस सिक्स के Minus six is equal to zero, that means nine minus six is equal to six k. तो ये हो जाएगा आपका three upon six is equal to k. तो इसका सिंपल सा मतलब है जो k का वैल्यू होगा वो कितना आ जाएगा बच्चों, वन अपॉन टू। ओके, तो यही आपको फाइंड करना था। बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एपी की, यानी कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है the value of x for which two x, x plus ten and three x plus two are the three consecutive terms of an AP is. पहला ऑप्शन है सिक्स, दूसरा है माइनस सिक्स, तीसरा है एटीन और लास्ट है माइनस एटीन। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था टू थाउजेंड ट्वेंटी में। ओके, वन मार्क का क्वेश्चन है। अब बच्चों समझ लेते हैं इस क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है। देखिए आपको फाइंड करना है x का वैल्यू। एपी आपकी एक सीरीज है जिसकी तीन टर्म आपको गिवन है। पहली है टू एक्स, दूसरी है x प्लस टेन और तीसरी है थ्री एक्स प्लस टू। तो इसके लिए आपको ये सभी कंसेप्ट मालूम होने चाहिए। अब बच्चों क्वेश्चन के अंदर आपको गिवन है कि ये जो तीन टर्म्स हैं, ओके, ये कैसे टर्म्स हैं, कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स है। कॉन्सेक्यूटिव का मतलब क्या होता है कि पहले टर्म आएगी, उसके बाद दूसरी टर्म और उसके बाद तीसरी टर्म। ओके, तो इसका सिंपल सा मतलब हो गया कि ये जो पहली टर्म है इसको हम बोलेंगे फर्स्ट टर्म, इसको मैंने नाम दे दिया ए वन। ओके, ये हो गई आपकी टू एक्स जो कि आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है। इसी तरीके से आपकी सेकेंड टर्म हो जाएगी एक्स प्लस टेन। ओके, ये भी आपको गिवन है। इसी तरीके से थर्ड टर्म भी आपको गिवन है, इसको मैंने बोल दिया ए थ्री और सेकेंड टर्म को ए टू बोल दिया। ओके, और यहाँ पर जो डी गिवन है ये है आपका difference of two adjacent terms is always constant, यानी कि जैसे ये आपका पहला टर्म है और ये आपका सेकेंड टर्म है और ये आपका थर्ड टर्म है। ओके, तो जो डी है बेसिकली क्या है, डिफरेंस है। ओके, ये हो गया आपका डी वन, डी वन होगा आपका A two minus A one. Okay, मैंने यहां पर लिखा हुआ है जो डी वन होगा वो क्या होगा, A two minus A one होगा, और डी टू क्या होगा, डी टू होगा आपका A three minus A two. Okay, A three minus A two. और इसी बात को मैंने यहां पर लिखा है difference of two adjacent terms. Okay, adjacent का मतलब होता है कि एक टर्म के बगल में दूसरी टर्म, इसके बगल में दूसरी टर्म। ओके, जो बगल में टर्म बैठी हुई है उसी को हमने बोला है एडजेसेंट टर्म। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, आपको फाइंड करना है x का वैल्यू। तो x का वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको d1 और d2 निकालना पड़ेगा। ओके, और इन दोनों को आपको इक्वेट करना है। Okay, because the difference of two adjacent terms is always constant and equal. Okay, d1 होगा आपका a two minus a one. Okay, तो इसका सिंपल सा मतलब है x plus ten minus two x. तो यहां पर लिख लीजिए x plus ten minus two x, तो ये आपका हो जाएगा minus x plus ten. In the same manner आप फाइंड कर लेंगे डी टू। ओके, तो डी टू के लिए आप करेंगे A three minus A two, तो ए थ्री आपका है थ्री एक्स plus two minus a two, a two है आपका x प्लस टेन, ओके, तो ये हो जाएगा आपका three x plus two minus x minus ten. यहाँ पर ये हो जाएगा आपका टू एक्स, ओके, और ये हो जाएगा आपका माइनस एट। अब बच्चों जैसे ही आपके पास डी वन और डी टू का वैल्यू आ जाता है तो आप क्या करेंगे, D one equal to D two रख देंगे, ठीक है, D one equal to D two. अब यहाँ से आपके पास x का वैल्यू आ जाएगा, ओके। डी वन का वैल्यू आपको मालूम है minus x plus ten is equal to, देखिए two x minus eight, two x minus eight, okay, तो ये हो जाएगा आपका minus x minus two x is equal to minus eight minus ten, that means minus three x is equal to minus eighteen. तो माइनस से माइनस आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, x का वैल्यू आ जाएगा eighteen divided by three, that means ये हो जाएगा आपका सिक्स। तो बच्चों आप यहाँ पर बोल सकते हैं जो ऑप्शन ए है वो आपका करेक्ट होगा, okay, option A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The first term of an AP is P and the common difference is Q, then its tenth term is, options are, पहला ऑप्शन है Q प्लस नाइन पी, दूसरा P माइनस नाइन क्यू, तीसरा P प्लस नाइन क्यू और आखिरी है टू पी प्लस नाइन क्यू। ये क्वेश्चन आपका 2020 में पूछा गया था, वन मार्क का क्वेश्चन है, ओके। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे। तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको समझना पड़ेगा इस क्वेश्चन में क्या बोला गया है। देखिए यहाँ पर साफ-साफ बोला गया है जो पहला टर्म है एपी का वो क्या है, पी है, कॉमन डिफरेंस क्या है, क्यू है, ओके। आपको फाइंड क्या करना है, then its tenth term, tenth term आपको फाइंड करनी है। जो आपका जनरल फॉर्मूला होता है, ओके, वो क्या होता है, आपको हमेशा याद होना चाहिए ये general term, okay, for the nth term. आपसे कोई भी टर्म पूछी हो उसके लिए ये फॉर्मूला अप्लाई होगा ऑफ एन एपी। इसको आप नोट कर लें, okay. A of N is equal to A plus N minus one into D. D क्या है आपका, कॉमन डिफरेंस, एन क्या है, टेंथ टर्म, ठीक है, एनथ टर्म, तो यही आपको फाइंड करना है टेंथ टर्म। और ए क्या है बच्चों, फर्स्ट टर्म। तो यहां पर आप लिख लेंगे जो फर्स्ट टर्म है, okay, first term of AP कितना है, पी आपको गिवन है, तो आप यहां पर लिख लेंगे small P, okay, common difference कॉमन डिफरेंस है q। Okay, अब यहाँ पर इस फॉर्मूले को अप्लाई करना है। ओके, आपको फाइंड करना है इस n का वैल्यू टेन टर्म के लिए। ठीक है, तो a का वैल्यू क्या है? P। Okay, P plus n, n का वैल्यू क्या है? टेंथ टर्म। ओके, n का वैल्यू है टेन। ओके, तो P plus ten minus one D, D का वैल्यू क्या है? Q, common difference आपका Q है। ओके, तो यहाँ पर आप लिख लेंगे नाइन क्यू। ओके, जो आपका टेंथ टर्म है वो कितना है? P plus nine Q. Option में गिवन है क्या? P plus nine Q, P plus nine Q. Option C is the correct answer for this problem. तो बच्चों इस फॉर्मूले को आप मार्क कर लें, ओके, नोट कर लें, ये आपके बहुत काम आने वाला है। बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है show that a minus B का whole square, a square plus B square and a plus B का whole square are in AP. ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2018 में, टू मार्क का क्वेश्चन है। ओके, अब बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करोगे, आपको यहाँ पर तीन टर्म गिवन है। ओके, पहला टर्म, दूसरा टर्म और तीसरा टर्म। ओके, आपको ये प्रूव करना है कि ये सभी की सभी टर्म एपी का हिस्सा है। ओके, तो किस तरीके से करोगे, इन दोनों का डिफरेंस निकाल लोगे। सबसे पहले तो आप अज्यूम कर लोगे। अज्यूम क्या करोगे कि ये सारी की सारी जो टर्म है एपी का हिस्सा है। उसके बाद डिफरेंस निकाल लोगे कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का। मान लीजिए ये आपका डी वन होगा और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो आपका डी टू होगा। ओके, जो डी वन है वो इक्वल होना चाहिए डी टू के। इसका सिंपल सा मतलब है difference between two consecutive terms should be same, तभी हम मानेंगे कि ये एपी का हिस्सा है। ओके, तो बच्चों आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे अज्यूम, ठीक है, ये आपको लेट करना पड़ेगा। अब जैसे ही आपने लेट कर लिया तो आपको करना क्या है, आप लिखोगे सो, ठीक है, अब क्या करोगे, आप यहां से फाइंड कर लोगे डी वन और डी टू। डी वन क्या होगा आपका, ये होगा आपका, लेट से ये आपका टर्म जो है वो आपका ए वन है, ओके, और ये आपका ए टू है, और ये टर्म जो है वो आपका ए थ्री है। तो ये हो जाएगा आपका A two minus A one और ये हो जाएगा आपका ए थ्री माइनस ए टू। मेरी बात आ गई समझ में? तो ए टू का वैल्यू क्या है, A square plus b square minus this term, okay, a minus b का whole square is equal to a three. A three का वैल्यू क्या है? ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ओके, माइनस करोगे, ए टू क्या है? A square plus B square. यहां पर आप क्या लिखोगे? यहां पर लिखोगे a square plus B square, okay, minus यहां पर ए माइनस बी के होल स्क्वायर को एक्सपेंड कर लीजिए, ये हो जाएगा आपका a square plus B square minus two a b, okay, is equal to A plus B का होल स्क्वायर, इसको भी कर लीजिए expand, a square plus B square plus two a b minus a square minus B square, okay. अब बच्चों नेक्स्ट स्टेप के अंदर ये जो माइनस है इसका आप अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है, a square plus B square minus a square, okay, minus plus आपका माइनस हो जाएगा बी स्क्वायर, और ये हो जाएगा आपका plus, plus two a b is equal to a square plus B square, okay, plus two a b minus a square minus B square. अब यहां पर आप कर सकते हैं कैंसिल आउट, किस तरीके से? देखिए minus b square plus B square ये आपका कैंसिल हो गया, माइनस ए स्क्वायर से प्लस ए स्क्वायर आपका कैंसिल आउट हो गया। In the same manner plus A square से माइनस ए स्क्वायर आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, प्लस बी स्क्वायर से माइनस बी स्क्वायर आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। यहां पर बचेगा two a b is equal to plus two a b, ठीक है। तो इसका सिंपल सा मतलब है जो यहाँ पर आपने कॉमन डिफरेंस निकाला है A two minus A one, वो आपका टू ए बी है, ओके। इसी तरीके से आपने निकाला A three minus A two, वो भी आपका टू ए बी है। और हाँ बच्चों, जब भी आपसे इस तरह का कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि आपको दिखाना है कुछ टर्म्स आपको गिवन है और ये प्रूव करना है कि वो ए पी का पार्ट है, तो आपको हमेशा यही करना है, okay, A one A two A three इस तरीके से टर्म्स को मान लेना है और डी वन डी टू लेके आप यहाँ पर जो डिफरेंस है, कॉमन डिफरेंस है, उनको इक्वल प्रूव कर देना है, वही इसका आंसर होगा। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं हेंस अगर ये आपकी इक्वल आ जाती हैं तो इसका मतलब है कि ये एपी का हिस्सा होंगी। बच्चों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में 4 मार्क के लिए, ओके। क्वेश्चन कहता है how many terms of the arithmetic progression 45, 39, 33 and so on must be taken so that their sum is 180, explain the double answer. अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन को कि ये क्वेश्चन क्या कहता है। How many terms of the arithmetic progression, ठीक है, आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है इतनी टर्म्स जिनका सम 180 आ जाए, मेरी बात आ रही समझ में? उतनी टर्म्स निकालनी है, उतनी नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है, एन का वैल्यू फाइंड करना है कि उनका सबका सम 180 आना चाहिए। मेरी बात आ रही समझ में? तो आपके सामने एपी सीरीज आपको गिवन है। फर्स्ट टर्म आपकी हो जाएगी 45, डिफरेंस आप निकाल लोगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं आपका फर्स्ट टर्म गिवन है जिसको हम कहते हैं ए, ओके, 45। अब डी का वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं, डी होता है आपका 39 माइनस 40, 45, 39 माइनस 45, ओके, ये हो जाएगा आपका माइनस सिक्स। अब बच्चों मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मालूम होना चाहिए। वो फॉर्मूला क्या होता है? Sum of first n terms of an AP, ठीक है। तो यहां पर जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा? Sum of first n terms के लिए एस एन, ठीक है, ये आपका सम है, ओके। तो ये क्या होता है? एन बाई टू, एन होता है आपका number of terms, okay, two into A, A आपका फर्स्ट टर्म है, plus n minus one, okay, again n आपका नंबर ऑफ टर्म्स है, और यहाँ पर आप मल्टीप्लाई करेंगे डी से जो आपका ये गिवन है, ओके, माइनस सिक्स, ये आपने यहाँ पर फाइंड कर लिया। तो ये फॉर्मूला आपको यूज करना है। मेरी बात आगे समझ में? तो एस एन का वैल्यू भी आपको गिवन है, एस एन का वैल्यू है सम 180। इस फॉर्मूले में इन सभी वैल्यूज को आपको पुट करना है। तो चलिए इन सभी वैल्यूज को पुट कर लेते हैं। 180 is equal to N by two, okay, N का वैल्यू आपको फाइंड करना है, टू ए, ए का वैल्यू 45 है, two into forty five plus n minus one, okay, D का वैल्यू माइनस सिक्स। इसको फर्दर आप सॉल्व कर सकते हैं। 180 is equal to N by two, okay, ये आपका 90 हो जाएगा, प्लस इसको अंदर आप मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके, तो ये माइनस सिक्स एन हो जाएगा आपका, okay, minus six n then plus six हो जाएगा, ठीक है। तो 90 प्लस सिक्स आपका कितना हो जाएगा बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे। ये आपका 96 हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका माइनस सिक्स एन, ओके। इसको आप फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, ओके। आपको करना है क्रॉस मल्टीप्लाई, 180 इंटू टू थ्री सिक्सटी, एन का अंदर आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका ninety six n minus six n square. तो बच्चों इसको आप बना लेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो ये हो जाएगा आपका six n square minus ninety six n और plus three sixty, okay, is equal to zero. अब यहाँ पर देखिए आप 6 से डिवाइड कर सकते हैं, इस पूरी इक्वेशन को आप 6 से डिवाइड कर सकते हैं, ओके। तो चलिए इसको डिवाइड कर देते हैं, डिवाइड बाई सिक्स। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका n square minus sixteen n plus sixty is equal to zero. तो आपने इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई कर लिया बाय डिवाइडिंग सिक्स। अब बच्चों आप जानते ही होंगे कि यहाँ पर आपको क्या करना है, फैक्टराइजेशन करना है। मेरी बात आ रही समझ में? क्या करना है, फैक्टराइजेशन, या आप लिख देंगे फैक्टराइजिंग, ठीक है। किस तरीके से, दो नंबर्स होंगे आपके पास, दोनों का मल्टीप्लाई करने के बाद ये नंबर आना चाहिए, ओके, और यहाँ पर ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट करने के बाद सिक्सटीन आना चाहिए। तो वो दो नंबर कौन से होंगे, टेन और सिक्स। दोनों को ऐड करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा, ओके। तो यहाँ पर आप लिखेंगे n square minus ten n minus six n plus sixty is equal to zero. तो यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे, ओके। सॉल्व करने के बाद आपके पास एन की दो वैल्यू आएंगी, एक आएगा सिक्स और दूसरा आएगा टेन, ओके। तो यहाँ पर आप निकाल चुके हैं एन की दो वैल्यूज, इसीलिए आपसे पूछा है एक्सप्लेन the double answer, यानी कि एन की आपके पास दो वैल्यू आ रही हैं तो क्यों आ रही हैं, यही आपसे पूछा है। सबसे पहली बात आपसे पूछी थी how many terms of the AP must be taken so that their sum is one eighty. तो आपके पास दो टर्म्स हैं, इसका मतलब है जो फर्स्ट सिक्स टर्म्स हैं उनका सम वन एट्टी है और जो फर्स्ट टेन टर्म्स हैं उनका भी सम वन एट्टी है। तो ये कैसे पॉसिबल है, यही आपको यहाँ पर बताना है, एक्सप्लेन करना है, एक्सप्लेन the double answer. तो बच्चों जल्दी से आप इसको नोट कर लीजिए या फिर आप ले सकते हैं इसका स्क्रीनशॉट, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ, ओके, सो that कि मैं यहाँ पर आपको बता पाऊँ एक्सप्लेन the double answer. बच्चों आपको इसी बात को समझना है कि sum of first six terms कैसे इक्वल हो सकती हैं sum of first ten terms, ये तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता। कैसे पॉसिबल होगा, यहाँ पर हम इस बात को एक्सप्लेन करेंगे। क्या ये पॉसिबल होगा या फिर नहीं, जल्दी से बताइए मुझे, क्या पॉसिबल होगा या फिर नहीं। देखिए ये आपका सीरीज है, जल्दी से देखते जाना बच्चों। 45, ओके, डिफरेंस आपको मालूम है, कॉमन डिफरेंस कितना था, माइनस सिक्स। कैसे आया, thirty nine minus forty five, okay, ये आ गया आपका माइनस सिक्स। अब देखिए सीरीज कैसे कंप्लीट करोगे, ये आपका फर्स्ट टर्म है, ओके, थर्टी नाइन, ये आपका सेकेंड टर्म है, थर्टी थ्री, ओके। जल्दी से आपको सीरीज कंप्लीट करनी है। यहाँ पर मैं नंबर लिख देता हूँ four five six seven eight nine ten, okay. तो आपकी ये जो फोर्थ टर्म होगी वो क्या होगी, माइनस सिक्स करना है, ओके। जो कॉमन डिफरेंस है वो आपका क्या है, माइनस सिक्स। तो यहाँ पर जल्दी से माइनस सिक्स के गैप में आप नंबर्स को लिखते रहिए।
ट्वेंटी वन, इसके बाद क्या आएगा जल्दी से बताइए, फिफ्टीन, इसके बाद नाइन, इसके बाद थ्री, इसके बाद माइनस थ्री और इसके बाद माइनस नाइन। अब देखिए सारा खेल आपके सामने है। अब देखिए यहाँ पर मैं एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ, जो पहली छह टर्म्स हैं इनको आप ऐड कर लीजिए, forty five plus thirty nine plus thirty three plus twenty seven plus twenty one plus fifteen, तो ये आपके पास आ जाएगा वन एट्टी। मेरी बात आ गई समझ में? अब देखिए जो बाकी वाली टर्म्स है सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ, इनको ऐड करेंगे तो क्या आएगा, ये प्लस का नाइन है, उसके बाद प्लस थ्री, उसके बाद माइनस थ्री और उसके बाद माइनस नाइन। मेरी बात आ रही समझ में? यहाँ पर आ जाएगा आंसर आपका जीरो। कैसे? ये आपका माइनस का नाइन है और ये आपका प्लस नाइन है, ये आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। इसी तरीके से माइनस थ्री और प्लस थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा। तो जो बाकी टर्म्स हैं इनका सम हमेशा जीरो होगा। इसीलिए हमने कहा है कि आप इन छह टर्म को ऐड कर लो या फिर बाकी सब दस को ऐड कर लो, सम आपका रहेगा वन एट्टी ही। मेरी बात आ गई समझ में? अगर आपको अब भी समझ में नहीं आया तो दोबारा सुन लीजिए। आपने यहाँ पर छह टर्म्स को ऐड करके देखा, आपके सामने मिल गया आंसर 180। अब यहाँ पर इन सभी टेन टर्म्स को ऐड कर लीजिए। यहाँ पर लिखा हुआ है sum of first six terms, okay, तो आपको आंसर मिल गया 180। अब सभी को ऐड कर लीजिए, तब भी आपको आंसर मिलेगा 180। मेरी बात आ गई समझ में? बात करते हैं एपी के लास्ट क्वेश्चन की। In an AP if the common difference d is equal to minus four and the seventh term A seven is four, then find the first term. Okay, अब देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2018 में वन मार्क के लिए। इस क्वेश्चन के अंदर कुछ कुछ चीजें आपको गिवन है। डी का वैल्यू गिवन है, d is equal to minus four, common difference given है। ओके, सेवन टर्म आपको गिवन है फोर, तो यहाँ पर आप लिखेंगे A seven is equal to four, find the first term. First term आपको निकालनी है। ओके, तो इसका सिंपल सा मतलब है आपको निकालना है ए का वैल्यू। मेरी बात आ रही समझ में? तो बच्चों आप जानते हैं, क्या जानते हैं, आप लिखेंगे we know that कितनी होती है, फॉर्मूला बताइए जल्दी से। A N is equal to A plus N minus one into D. अब यहाँ पर आपको इन सभी वैल्यूज को पुट कर देना है। ए एन का मतलब है ए सेवन। मेरी बात आगे समझ में? इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। फर्स्ट टर्म आपको निकालनी है, okay, N minus one into D. अब देखिए ए सेवन का वैल्यू कितना है बच्चों, फोर, तो यहाँ पर आप रखेंगे फोर। ए का वैल्यू आपको फाइंड करना है तो इसको आप ऐसे ही छोड़ दें, एन का वैल्यू, ओके, तो यहाँ पर एन का वैल्यू हो जाएगा सेवन। मेरी बात आ रही समझ में? ए सेवन के लिए आपको निकालना है तो आप लिखेंगे सेवन माइनस वन, ओके, और d का वैल्यू कितना है? माइनस फोर, तो इसको आप लिखेंगे माइनस फोर। ओके, तो ये हो जाएगा आपका six into minus four, that means ये हो जाएगा आपका a minus twenty four. Okay, ये आपका फोर है, ये आपका फोर है, तो a का जो वैल्यू होगा फाइनली कितना आएगा बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे, ट्वेंटी एट। ओके, तो बच्चों सौ बात की एक बात ये है कि आपको फॉर्मूले पता होना चाहिए, ठीक है। जब भी आप एग्जाम में जाओगे तो उससे पहले आपको सभी फॉर्मूले याद होने चाहिए, ठीक है। और ये तो आपके बहुत बेसिक फॉर्मूले हैं। ओके, तो चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की। बच्चों अब हम बात करेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की। इससे पहले हम फाइव टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं, real numbers, polynomials, pair of linear equation in two variables, quadratic equations and arithmetic progression. बात करते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के फर्स्ट क्वेश्चन की। Write the coordinates of a point on x axis which is equidistant from the points A and B. Okay, तो ए के जो कोऑर्डिनेट है वो है आपके माइनस टू कॉमा जीरो और बी के हैं सिक्स कॉमा जीरो। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में वन मार्क के लिए। ओके, अब बच्चों समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या होगा। आपको फाइंड करने हैं कोऑर्डिनेट, और ये जो कोऑर्डिनेट है वो होंगे आपके एक्स एक्सिस पर। मेरी बात आ रही समझ में? क्वेश्चन में ही आपको बोला गया है ये जो कोऑर्डिनेट है आपको फाइंड करने हैं एक्स एक्सिस पर। ओके, और हाँ बच्चों आपको ये भी बोला गया है कि ये जो कोऑर्डिनेट होंगे ये इक्वल होंगे, इक्वल डिस्टेंस पर होंगे, कहाँ से? इस पॉइंट से और इस पॉइंट से। मेरी बात आ रही है समझ में? अब यहाँ पर इन दोनों पॉइंट को हम ड्रॉ कर लेते हैं। ए पॉइंट को यहाँ पर हम ड्रॉ करते हैं तो ये आपका x1 है और ये आपका y1। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है माइनस टू आपका x1 है, जीरो को मैंने y1 बोला और सिक्स को यहाँ पर x2 और जीरो आपका y2 होगा। तो चलिए इस पॉइंट को हम यहाँ पर शो कर लेते हैं। ये आपका ग्राफ है, ओके, ये आपका पॉजिटिव का एक्स एक्सिस होगा, ये आपका नेगेटिव का होगा और ये आपका प्लस का वाई एक्सिस और ये आपका नेगेटिव का वाई एक्सिस। ओके, तो सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं माइनस टू कॉमा जीरो को, तो आपका माइनस का यहाँ पर आएगा, ओके, ये आपका माइनस टू होगा और ये आपका जीरो, ठीक है। तो बच्चों इन द सेम मैनर जो आपका बी पॉइंट है इसको भी आप ग्राफिकली यहाँ पर प्लॉट कर सकते हैं। एक्स टू आपका सिक्स है, तो that means one two three four five six, और जो वाई टू है वो आपका जीरो है। ओके, तो पहला पॉइंट आपका ये हो गया ए, और जो बी पॉइंट है वो होगा आपका ये। अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, आपको एक्स एक्सिस पर ओके एक ऐसा पॉइंट फाइंड करना है जो कि ए से भी सेम डिस्टेंस पर हो और बी से भी सेम डिस्टेंस पर हो, तो कहीं ना कहीं वो पॉइंट आपका ए और बी के बीच में लाई करेगा और हम कह सकते हैं कि वो कहीं ना कहीं ए और बी का मिड पॉइंट होगा। मेरी बात आ रही समझ में? तो बच्चों ऐसे केस में आपको डायरेक्टली यूज करना है मिड पॉइंट फॉर्मूला। जब आपको दो पॉइंट गिवन होंगे और आपको बीच का पॉइंट निकालना है तो आपको यही फॉर्मूला यूज करना है। ये फॉर्मूला क्या होता है? X one plus x two upon two comma y one plus y two upon two. और मैंने आपको यहाँ पर बता दिया कि एक्स वन क्या होगा, वाई वन क्या होगा x2 क्या होगा और y2 क्या होगा। तो चलिए यहाँ पर डायरेक्टली फाइंड कर लेते हैं। Okay, mid point is equal to x one plus x two upon two कर लेंगे। तो x1 क्या है आपका? Minus two plus x two, x two क्या है बच्चों? Six upon two comma y one plus y two, तो वाई वन आपका जीरो है plus y two, y two भी आपका जीरो है। ओके, अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना, जो y का कोऑर्डिनेट है वो तो आपका यहाँ पर भी जीरो है, तो that means यहाँ पर भी आपका वो जीरो ही आने वाला है। ओके, तो चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए। माइनस टू प्लस सिक्स कितना हो जाएगा जल्दी से बताइए, plus four upon two comma zero. Okay, तो ये जो कोऑर्डिनेट होंगे ये होंगे आपके two comma zero and this is the answer for this problem. अब इस कोऑर्डिनेट को आप यहाँ पर शो कर सकते हैं। ओके, कहाँ पर आएगा? यहाँ पर आएगा। मेरी बात आगे समझ में, टू कॉमा जीरो। अब यहाँ पर देख लीजिए इक्वल डिस्टेंस पर होगा। Okay, one two three four. Okay, one two three four. आप यहाँ पर लिख सकते हैं ए जो पॉइंट है आपका वो माइनस टू कॉमा जीरो था और बी आपका था सिक्स कॉमा जीरो, और ये जो मिड पॉइंट है वो निकल के आया है आपका टू कॉमा जीरो। ओके, और यही आपको फाइंड करना था। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Find the area of a triangle whose vertices are given as one comma minus one, minus four comma six and minus three comma minus five. ये क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में वन मार्क के लिए। ओके, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इन सभी कोऑर्डिनेट्स को आप x और y की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर लेंगे। ये आपका होगा x1, ये होगा आपका y1, in the same manner ये हो जाएगा आपका x2, ये हो जाएगा आपका y2 और ये होगा आपका x3 and y3। Okay, अब यहाँ पर आप लिख लेंगे formula. Okay, area of triangle, okay, area of triangle ABC। तो ABC क्यों बोल रहे हैं? ABC इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपके तीन पॉइंट है। मान लीजिए ये आपका A पॉइंट है, ये आपका B पॉइंट है और ये वाला आपका C पॉइंट है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया ABC। ओके, अब देखिए यहाँ पर रिप्रेजेंट करने का जो तरीका है उसको आप यहाँ पर समझ लें। वन बाई टू लिखना है। ओके, इसके बाद यहाँ पर आप लगा दें बड़ा सा ब्रैकेट। ठीक है, अब लिखेंगे आप x1, ओके, इसके बाद आपको लिखना है x2, इसके बाद आपको लिखना है यहाँ पर स्पेस देके x3। मेरी बात आ रही है समझ में? अब यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, इसके साथ, इसके साथ भी होगा मल्टीप्लाई और कुछ इसके साथ भी होगा। क्या होगा, आपको यहाँ पर लिखना है y2 two minus y three. Okay, अब यहाँ पर प्लस करना है। ओके, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो क्या लिखेंगे y3 minus y one. Okay, फिर से प्लस करेंगे और यहाँ पर आप लिखेंगे मल्टीप्लाई में y one minus y two. अब यहाँ पर कई बच्चों को कंफ्यूजन होती है कि किस तरीके से y two minus y three और y three minus y one और y one minus y two ये कैसे याद रखें। तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर एक नंबर लिखें टू थ्री वन टू। मेरी बात आ रही समझ में? अब आपको करना क्या है, टू में से थ्री को माइनस करना है। देखिए टू है ये आपका और ये थ्री है। इन द सेम मैनर थ्री में से फिर वन करेंगे और फिर वन में से टू माइनस करेंगे, तो ये y के लिए हो गया आपका। ठीक है, ये नंबर आप याद रखें तो आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करने में आसानी होगी। अब बच्चों जल्दी से इन सभी वैल्यूज़ को एक्स वन वाई वन इन सभी वैल्यूज़ को आप यहाँ पर पुट कर दें। ओके, आपका आंसर आ जाएगा वन अपॉन टू। अब बच्चों इसका जो आंसर होगा वो आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में लिखकर, तो फटाफट से इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। अब बच्चों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। If the point P K comma zero divides the line segment joining the points A two comma minus two and B minus seven comma four in the ratio one ratio two, then the value of K is. यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने है, पहला है वन, दूसरा है टू, तीसरा है माइनस टू और आखिरी है माइनस वन। ये क्वेश्चन पूछा गया था 2020 के अंदर। ओके, अब समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए एक लाइन आपको गिवन है, अब लाइन के यहाँ पर दो पॉइंट है ए और B. Okay, if the point P K comma zero divides the line segment, अब ये जो P पॉइंट है ये इस लाइन को डिवाइड करती है। ओके, किस रेशो में डिवाइड करती है, वन रेशो टू में। मेरी बात आ रही समझ में? ये आपका वन है तो ये आपका टू होगा। अब यहाँ पर ये जो पॉइंट है P, ठीक है, ये आपका डिवाइड कर रहा है k comma zero, तो आपको इस k का वैल्यू फाइंड करना है। मेरी बात आ रही समझ में? इस k का वैल्यू आपको फाइंड करना है। बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको यूज करना है सेक्शन फॉर्मूला। जैसा कि नाम से ही मालूम चल रहा है एक लाइन सेगमेंट है और उसके यहाँ पर कुछ सेक्शन बन चुके हैं वन और टू, ठीक है, इसीलिए इसका नाम पड़ा है सेक्शन फॉर्मूला। तो बच्चों यहाँ पर देखिए मैंने लिखा हुआ है x कॉमा वाई, तो y तो आपका यहाँ पर जीरो है, तो इसका तो हमें कोई यूज नहीं करना। मेरी बात आ रही समझ में, क्योंकि y आपका जीरो है और जो x है वो आपका k है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर ये x निकालना है, या फिर हम कह सकते हैं इसको k। मेरी बात आ गई समझ में? यही आपका k है और y आपका जीरो है, तो ये आपको नहीं निकालना। अब बच्चों यहाँ पर देखिए मैंने रेशो लिखा हुआ है m रेशो n। अब यहाँ पर जो m और n है वो आपका रेशो है, दैट मीन्स वन रेशो टू, जो आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है। अब देखिए इस k का वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको मालूम होना चाहिए x2 और x1 का वैल्यू, तो यहां से आप निकाल सकते हैं, दोनों पॉइंट आपको गिवन है। ओके, ए पॉइंट आपको गिवन है, जल्दी से बताइए मुझे, two comma minus two, two comma minus two, okay, और b आपको गिवन है minus seven comma four, minus seven comma four. तो बच्चों यहाँ से आप x1 और x2 का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। x1 होगा आपका टू और x2 होगा माइनस सेवन। मेरी बात आगे समझ में। और m और n है वन रेशो टू, यानी m का वैल्यू वन है, n का वैल्यू टू है। तो सिंपली इस फॉर्मूले में आपको वैल्यूज को पुट कर देना है। तो चलिए हम फाइंड कर लेते हैं। ओके, k का वैल्यू फाइंड करना है या फिर हम कह सकते हैं x। Okay, हम इसको लिख लेते हैं बेटर तरीके से, k और x, ठीक है, is equal to m x two plus n x one upon m plus n, ठीक है। तो m का वैल्यू वन है into x two, x two का वैल्यू माइनस सेवन है प्लस n का वैल्यू टू है multiplied with x one, x one का वैल्यू टू है अपॉन m plus N, यानी कि one plus two, one plus two. Okay, अब इसको आप सॉल्व कर लें, minus seven plus four upon three. Okay, इसको आप सॉल्व कर लेंगे, कितना आएगा जल्दी से बताइए, minus three upon three, that means ये आपका आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, और यही आपका आंसर होगा। बच्चों अगला क्वेश्चन आपसे पूछता है the value of P for which the points A three comma one, B five comma P and C seven comma minus five are collinear is. चार ऑप्शन आपके सामने है, माइनस टू, टू, माइनस वन या फिर वन। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, ये जो वर्ड है कॉलिनियर, इसका सिंपल सा मतलब है एक लाइन है। ओके, इस लाइन पर, इस लाइन पर तीन पॉइंट है ए बी सी। अब देखिए ये पास भी हो सकते हैं, दूर भी हो सकते हैं, ठीक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एक ही लाइन पर लाई करने चाहिए, ये सबसे बड़ा मैटर है, ठीक है। इस वर्ड का मतलब ही यही है कि तीनों पॉइंट एक ही लाइन पर लाई करते हैं, चाहे वो दूर हो चाहे पास हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली इन तीनों पॉइंट्स को x और y की फॉर्म में यहाँ पर लिख लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है x one y one, x two y two और उसके बाद एक्स थ्री वाई थ्री। अब यहाँ पर आपको डायरेक्टली फॉर्मूला लिखना है, मैं यहाँ पर तरीका बता रहा हूँ आपको, वैसे ही आपको लिखना है। आप लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे एक्स वन, ओके, उसके बाद एक्स टू और उसके बाद एक्स थ्री, ठीक है। इसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है y two minus y three, प्लस करेंगे, यहाँ पर आप फिर से मल्टीप्लाई करेंगे y three minus y two plus करेंगे, इसके बाद फिर से मल्टीप्लाई करेंगे y one minus y two. तो बच्चों आपको हमेशा ये वाला फॉर्मूला यूज करना है जब आपको ये कंडीशन गिवन हो कि आपके तीन पॉइंट हैं एंड they are collinear, ठीक है। आपको कोई भी पॉइंट पूछा हो पी का वैल्यू तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। और हाँ बच्चों एक बात और बता दूं, इसका एक और फॉर्मूला होता है, उसको भी आप नोट कर लें। क्या लिखेंगे आप, यहाँ पर लिख दें और करके, ठीक है, और करके आप यहाँ पर लिख दें x one y two plus x two y three plus x three y one minus x one y three plus x three y two plus x two y one, okay, is equal to zero. बच्चों यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ये वाला फॉर्मूला यूज करें और कैसे करना है इसका शॉर्ट ट्रिक मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। आपको करना क्या है, ये जो आपके कोऑर्डिनेट्स हैं उनको आपको इस तरीके से लिखना है, x one, x two, x three और एक्स वन। यहाँ पर वाई वन, ओके, यहाँ पर वाई टू, इसके बाद वाई थ्री और उसके बाद वाई वन। इस तरीके से आपको लिख लेना है थ्री फाइव सेवन थ्री, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री फाइव सेवन, उसके बाद फिर से थ्री, ठीक है। अब आपको जो ये वाला है, ठीक है, ये वाला पार्ट कैसे करना है, x one into y two, x one into y two, okay. तो आपको सिंपली यहाँ पर एरो मार्क करना है, जैसे आपको समझ में आ जाएगा कि सबसे पहले कौन सा मल्टीप्लाई करना है। मेरी बात आ रही है समझ में? उसके बाद x two into y three, that means x two into y three. तो ये जो डाउनवर्ड वाला एरो है ये आपका पहला पार्ट है, ठीक है। इसके बाद x three into y one, तो x three into y one, ठीक है, ये आपका बहुत आसान है। अब इसके बाद आपको जो सेकंड वाला पार्ट है ये करना है, ओके। इसके लिए आपको अपवर्ड वाला एरो करना है। मैं यहाँ पर डिफरेंट जो कलर है वो लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखना बच्चों, x one into y three, तो उसके लिए नीचे से जाएंगे, okay, x one into y three, ठीक है। इसके बाद x three into y two, तो x three into y two, इस तरीके से। अब इसके बाद x two into y one, तो ये आपका ये वाला पार्ट हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपको ऊपर से नीचे आना है, उसके बाद आपको नीचे से ऊपर जाना है। बस इतना पोर्शन आपको याद रखना है। आपको ये सब याद नहीं रखना है कि x one into y two होगा या फिर x two into y three होगा, तो इन सब के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है, ठीक है। तो आपको ये शॉर्ट ट्रिक आपको आ, पता चल चुकी है, तो इसको आपको याद कर लेना है।
अब बच्चों बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक की, जो कि है आपका ट्रायंगल्स। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है given triangle ABC is similar to triangle PQR, if AB upon PQ is equal to one upon three, then यहाँ पर आपको रेशियो फाइंड करना है एरियाज का। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना, this question is very very important क्योंकि ये आपका लगातार पूछा गया है 2000 में, 2002 में, 4 में, 6 में, 8 में, 10 में, 19 में, 20 में, तो हो सकता है इस बार भी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो चलिए बच्चों अब इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए आपको ये सिंपल थ्योरम मालूम होना चाहिए। ये थ्योरम क्या कहती है? Two ratios of the areas of two similar triangles are equal to the ratio of the squares of any two corresponding sides. तो बच्चों यहाँ पर बोला गया है कि अगर हम दो सिमिलर ट्रायंगल्स का रेशियो लेते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है, आपको गिवन है कि दोनों ट्रायंगल आपके सिमिलर हैं, तो आप यहाँ पर रेशियो ले सकते हैं। अब रेशियो लेने के बाद क्या होगा, ये किसके बराबर होगा? ये बराबर होगा जो ट्रायंगल एबीसी है उसकी साइड, ठीक है, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स होंगी, तीन साइड होंगी, तो उसके स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक है। इसी तरीके से जो ट्रायंगल पीक्यूआर है उसकी कोरस्पॉन्डिंग साइड भी तीन होंगी, तो उनके भी स्क्वायर के बराबर होगा। मेरी बात आ रही है समझ में? यहाँ पर रेशियो हम लेंगे। और हाँ बच्चों ये क्वेश्चन आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये लगातार आपसे पूछा गया है 2000 में, 2002 में, 4 में, 6 में, 8 में, 10 में, 19 में, 20 में, तो हो सकता है इस बार भी ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। अब यहाँ पर इस थ्योरम को अप्लाई कर देते हैं। किस तरीके से करोगे? आपको मालूम है कि जो ट्रायंगल एबीसी है वो आपका सिमिलर है ट्रायंगल पीक्यूआर के, ठीक है, और आपको गिवन है AB upon PQ is equal to one upon three, ठीक है। तो आपको फाइंड क्या करना है, area of triangle ABC ratio with area triangle PQR is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, आपको स्क्वायर करना है साइड का, ठीक है, तो ए बी स्क्वायर हो जाएगा। मेरी बात आगे समझ में? इन द सेम मैनर जो पी क्यू साइड है उसका भी आप स्क्वायर कर देंगे, तो यहाँ पर आपका एरिया आ जाएगा triangle ABC area triangle PQR, okay. अब देखिए जो ए बी साइड है वो आपकी 1 है और पी क्यू साइड आपकी 3 है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे 1 का स्क्वायर और यहाँ पर लिखेंगे 3 का स्क्वायर, ओके। तो बच्चों यहाँ पर आप लिख सकते हैं area of triangle ABC upon area of triangle PQR is equal to one upon nine. Okay, और यही आपका आंसर होगा। ठीक है, आपने देखा कितना आसान था। सिंपली ये थ्योरम आपको याद होनी चाहिए। अगर आपको याद है ओके तो आप डायरेक्टली इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब चाहे आपको कोई भी साइड गिवन हो, आपको सिंपली स्क्वायर करना है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है ABC is an equilateral triangle of side 2a, the length of one of its altitude is. तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा क्वेश्चन में क्या बोला गया है। देखिए ABC आपका एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो यहाँ पर मैंने ड्रॉ कर लिया एक इक्विलेटरल ट्रायंगल। ठीक है, अब साइड यहाँ पर 2a है, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कि जो AB साइड है वो भी आपकी 2a है, BC साइड भी आपकी 2a है और AC साइड भी आपकी 2a है, यानी कि AB is equal to BC is equal to CA, ठीक है, is equal to 2a। इसके बाद आपसे पूछा गया है then length of one of its altitude is. इसका सिंपल सा मतलब है कि इस ट्रायंगल के अंदर आपकी तीन ऑल्टीट्यूड होंगी। किस तरीके से? पहली मैंने यहाँ पर ड्रॉ की है, इस पॉइंट को मैंने यहाँ पर बोल दिया डी, इस पॉइंट को मैंने बोल दिया डी पॉइंट। इसी बात को मैंने यहाँ पर लिखा है altitude AD is drawn such that AD is perpendicular to BC। अब यहाँ पर ये हो जाएगी आपकी परपेंडिकुलर। मेरी बात आगे समझ में? अब बच्चों आप चाहो तो बाकी ऑल्टीट्यूड भी आप ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन उनका कोई काम नहीं है। ठीक है, आपको एक ही ऑल्टीट्यूड का लेंथ फाइंड करना है। इस तरीके से आप फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको एक ही ऑल्टीट्यूड ड्रॉ करनी है। मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि तीन ऑल्टीट्यूड होती हैं। मेरी बात आगे समझ में? इस तरीके से, लेकिन इनकी जरूरत नहीं है तो मैं इनको यहाँ से हटा देता हूँ। बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप क्या करोगे, दो ट्रायंगल्स को आप कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दोगे। ठीक है, उसे होगा क्या, आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में हेल्प मिल जाएगी। किस तरीके से? पहला ट्रायंगल आपका ये वाला होगा और दूसरा ये वाला। तो यहां पर आप लिखेंगे in triangle ADB, okay, ADB and triangle कौन सा होगा जल्दी से बताइए, ADC। ये आपका D है। ठीक है, अब देखिए जो AB है वो आपका AC के बराबर है, जो AB है वो आपका AC के बराबर है, बिकॉज ये दोनों 2A हैं। अब देखिए AD बराबर AD आप बोल सकते हैं, क्यों? क्योंकि दोनों ट्रायंगल्स में AD आपकी कॉमन है। ठीक है, ये जो AD है ये आपकी कॉमन है, कॉमन लाइन है। ओके, ये आपकी कॉमन है दोनों ही ट्रायंगल में। ओके बच्चों, इसके बाद क्या करोगे, देखिए ट्रायंगल ADB के अंदर, ट्रायंगल ADB के अंदर ये एंगल आपका 90 डिग्री है और ट्रायंगल ADC के अंदर भी ये एंगल आपका 90 डिग्री है। तो इसी बात को आप यहाँ पर लिख देंगे angle ADB is equal to angle ADC is equal to 90 degree, okay, because AD जो है वो आपका परपेंडिकुलर है BC पर। अब बच्चों आप मुझे बताइए यहाँ पर कॉन्ग्रुएंसी का कौन सा रूल अप्लाई हुआ है, जल्दी से बताइए। यस, RHS rule. इसका सिंपल सा मतलब है एक आपका राइट एंगल है, ठीक है, और एक आपका हाइपोटेनियस है, इसके बाद एक आपका साइड है। तो यहाँ पर राइट एंगल आपका ये वाला हो गया, ठीक है, ये इसके बराबर है, और हाइपोटेनियस आपकी ये वाली हो गई इसके बराबर, ठीक है, इसके बाद आपकी साइड हो गई, तो ये आपकी कॉमन साइड हो गई। तो यहाँ पर आप लिख देंगे, क्या लिखेंगे, triangle ADB is congruent to triangle ADC, okay, by RHS congruency. तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, आप लिख सकते हैं BD is equal to DC, ठीक है, कैसे लिखोगे, by CPCT, that means corresponding parts of congruent triangles by CPCT, corresponding parts of congruent triangles, ठीक है। तो इसका सिंपल सा मतलब है जो BD है वो किसके बराबर हो जाएगी, DC के। जब आपके दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाते हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी बराबर होते हैं। अब जब आपको मालूम है कि BC का वैल्यू 2a है तो BD हो जाएगी आपकी A, okay, और DC भी हो जाएगी आपकी A, तो ये बन जाएगा आपका 2a, ठीक है। अब बच्चों इसको A कैसे लिखा है हमने, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि आपको मालूम है कि BD is equal to DC है, ठीक है, ये हमने यहाँ पर लिखा है। तो आप क्या लिखेंगे, BD is equal to DC, ठीक है। अब DC को आप क्या लिख सकते हैं, हाफ ऑफ, ये आपका आधा होगा BC का, हाफ ऑफ BC, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं half of BC, BC का वैल्यू आपको मालूम है 2a, okay, upon 2, तो 2 से 2 आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। मेरी बात आ रही है समझ में, ये आपका BD है, ओके। तो इसका सिंपल सा मतलब है आपने यहाँ पर प्रूव कर दिया BD is equal to DC is equal to A, ठीक है, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर लिखा है A। अब बच्चों जल्दी से इस पार्ट को आप नोट कर लीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं इसको रब करने वाला हूँ। अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए इसको सॉल्व करने के लिए, आपको एक ट्रायंगल लेना है, या तो आप ये ले सकते हैं या फिर ये ले सकते हैं। तो चलिए मैं ले लेता हूँ ट्रायंगल ADB, okay. इसमें यूज करेंगे हम पाइथागोरस थ्योरम, क्योंकि ये एंगल आपका एक 90 डिग्री का एंगल है। तो चलिए हम यहाँ पर लिख लेंगे हेंस।
अब यहाँ पर आपको मालूम है हाइपोटेनियस क्या है बच्चों, जल्दी से बताइए, टू ए, तो टू ए का स्क्वायर कर देंगे। परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर का वैल्यू आपको फाइंड करना है, ठीक है, एल्टीट्यूड का वैल्यू तो आपको फाइंड करना है, और बेस क्या हो जाएगा, बेस आपका ए हो जाएगा, ठीक है, ए का स्क्वायर, ओके। अब बच्चों पी का वैल्यू आपको फाइंड करना है, तो लेट्स से मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ पी स्क्वायर इक्वल टू, अब देखिए ये हो जाएगा आपका two A square, okay, two A का whole square minus A square, ठीक है, तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका four A square minus A square, ठीक है, तो ये बन जाएगा आपका थ्री ए स्क्वायर, ठीक है, पी स्क्वायर पी स्क्वायर। अब यहाँ पर इस पी को आप लिख सकते हैं ए डी, ठीक है, यही तो आपका ऑल्टीट्यूड है, ये जो परपेंडिकुलर है यही आपका ए डी है, ओके, तो इसको सॉल्व कर लेंगे, ये आपका आ जाएगा अंडर रूट थ्री ए, ठीक है, तो ए डी का वैल्यू आपके पास आ गया अंडर रूट थ्री इंटू ए। अब बच्चों मेरी बात को ध्यान से समझना, अगर आपसे पूछा गया होता कि आपको सारी की सारी ऑल्टीट्यूड की लेंथ निकालनी है, यानी कि ये वाली जो ऑल्टीट्यूड है इसका भी आपको लेंथ निकालना है, और आपकी अगर ये वाली जो ऑल्टीट्यूड है इसका भी वैल्यू निकालना है, तो आपकी वैल्यू सेम आती, क्योंकि ये ट्रायंगल आपका कैसा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो यहाँ पर मान लीजिए ये आपका बी ई है, ओके, और ये आपका सी एफ है, तो हम यहाँ पर लिख सकते थे A D is equal to, ठीक है, इस तरीके से आप लिखते अगर आपसे तीनों ऑल्टीट्यूड का वैल्यू पूछा होता, लेंथ पूछा होता। So this is the answer for this problem. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ABC is an isosceles triangle right angle at C with AC is equal to 4 centimetre, find the length of AB। अब बच्चों जैसा कि आप जानते हो कि आइसोसेलेस ट्रायंगल के अंदर आपकी दो साइड बराबर होती हैं, तो यहाँ पर आपको एक साइड का वैल्यू गिवन है AC is equal to 4 centimetre, ठीक है, तो मैंने मान लिया ये जो साइड है वो आपकी बराबर है BC के, ठीक है, तो इसका सिंपल सा मतलब है जो आपकी BC है वो बराबर हो गई CA के, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर आपको ये भी गिवन है कि जो 90 डिग्री का एंगल है वो कहाँ पर बनता है, एट सी। तो यहाँ पर मैंने इसको रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आपको ट्रायंगल ड्रॉ करना है, रिप्रेजेंट करना है कि कहाँ पर आपकी साइड बराबर है और कहाँ पर आपका एंगल 90 डिग्री है। अब आपको फाइंड करना है लेंथ ऑफ ए बी, ठीक है, तो आपको ये जो लेंथ है ये आपको फाइंड करनी है। तो बच्चों बहुत सिंपल है, आपको यूज कर लेना है पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम।
तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, जल्दी से बताइए मुझे। तो ये हो जाएगा आपका फोर अंडर रूट टू, ठीक है, फोर अंडर रूट टू। अब हमने इस बात को कैसे लिखा है, अंडर रूट थर्टी टू को आप लिख सकते हैं, मेरी बात को ध्यान से समझना, आप लिख सकते हैं इसको फोर इंटू फोर इंटू टू, चार चौक सोलह और सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। हमने इसी बात को इस तरीके से लिखा है। अब देखिए, अब यहाँ पर आपका पेयर बनता है फोर का, तो इस पेयर को आप हमेशा बाहर लिखते हैं और जो बच जाता है अकेला उसको आप अंडर रूट में लिखते हैं। तो इस तरीके से आप आंसर फाइंड कर सकते हैं। अब बच्चों बात करते हैं हमारी नेक्स्ट टॉपिक की, सर्कल की। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, triangle ABC is circumscribing a circle, the length of BC is dash centimetre. तो बच्चों ये क्वेश्चन पूछा गया था 2020 के अंदर। ओके, यहाँ पर आपको फिगर गिवन है। अब बच्चों समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए एक ट्रायंगल आपको गिवन है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ए बी सी। ओके, अब यहाँ पर जो टर्म है सर्कमस्क्राइबिंग, इसका मतलब है इस ट्रायंगल के अंदर एक सर्कल पूरी तरीके से फिट हो चुका है, ठीक है। इस तरीके से हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है कि साइड्स को टच करता है और पूरी तरीके से फिट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बीसी लेंथ का जो मेजरमेंट है वो आपको फाइंड करना है। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप इस थ्योरम को यूज करोगे, ठीक है। ये थ्योरम क्या कहती है कि अगर आपके पास एक सर्कल है और बाहर एक एक्सटर्नल पॉइंट है और इस एक्सटर्नल पॉइंट से यहां पर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं, ओके, आपकी ये दो टेंजेंट हो गई, तो दोनों का जो लेंथ होगा वो आपका बराबर होगा, ठीक है। मेरी बात आ गई समझ में। अब पॉइंट आपका कहीं से भी हो सकता है, लेट से यहाँ पर हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, बाहर होना चाहिए, ठीक है। तो उस पॉइंट से आपकी दो टेंजेंट अगर ड्रॉ करते हैं तो दोनों का जो लेंथ होगा वो आपका सेम होगा। इसी बात को यहाँ पर इंग्लिश में लिखा है, two lengths of two tangents drawn from an external point to a circle are equal. Okay, इसी बात को मैंने आपको यहाँ पर हिंदी में समझा दिया है। तो चलिए बच्चों अब इस थ्योरम को अप्लाई कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं। आपको बीसी का वैल्यू फाइंड करना है, ओके, तो किस तरीके से फाइंड करोगे। अब सवाल ये आता है कि इस थ्योरम को आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कैसे यूज करोगे। तो देखिए यहाँ पर आपके तीन एक्सटर्नल पॉइंट हैं, कौन कौन से, ए है आपका, बी है आपका, ओके, और सी है। तो इसको आपको यूज करना है, इसी थ्योरम को किस तरीके से यूज करोगे। जैसा कि आप यहाँ पर जानते हैं जो बीपी है इसका मेजरमेंट फोर है, तो बीक्यू का मेजरमेंट भी फोर होगा। मेरी बात आ गई समझ में? ओके, इसी बात को मैंने आपको यहाँ पर समझाया था। इसी पॉइंट को आप यहाँ पर मेंशन कर देंगे, PB is equal to PB is equal to BQ, okay, अब आप जानते हैं PB का मेजरमेंट 4 था तो BQ का मेजरमेंट भी 4 हो जाएगा, ओके, 4 सेंटीमीटर। अब आपको फाइंड करना है QC का मेजरमेंट, ओके। अब आपको RC का मेजरमेंट नहीं पता, अगर आपको ये पता होता तो आप आराम से बोल सकते थे कि ये दोनों आपस में इक्वल होती, ओके। अब बच्चों सिंपल सा लॉजिक यूज करना है, या तो आप वैल्यू निकाल ले AR का या फिर RC का। तो डायरेक्टली RC का वैल्यू तो आएगा नहीं, तो आप यहाँ पर वैल्यू निकाल लेंगे AR का। और AR का वैल्यू कैसे आएगा, आपको मालूम है AP का वैल्यू 4 है तो AR का वैल्यू भी 4 हो जाएगा। मेरी बात आगे समझ में। अब देखिए बच्चों टोटल लेंथ AC का 11 है, ओके, तो 11 में से अगर मैं 4 माइनस कर दूं तो RC का वैल्यू निकल के आ जाएगा, ओके। तो यहां पर मैं लिख देता हूं PA is equal to AR, okay. अब आपको मालूम है PA का वैल्यू 4 है तो AR का वैल्यू भी 4 हो जाएगा। अब यहां पर हम फाइंड कर लेंगे RC का वैल्यू, ओके। तो RC का वैल्यू फाइंड करने के लिए बच्चों AC में से आप AR माइनस कर देंगे, ठीक है, AC में से AR को माइनस कर देंगे, ठीक है। AC का वैल्यू है 11 माइनस AR का वैल्यू 4 है, ओके। तो यहाँ पर ये वैल्यू आ जाएगा आपका 7। अब बच्चों जैसे ही आपके पास RC का वैल्यू निकल के आ जाता है, आप यहाँ पर लिखेंगे RC का वैल्यू 7 सेंटीमीटर, ओके। तो ये किसके बराबर होगा, QC के बराबर होगा, जितना RC है उतना ही QC होगा, ठीक है। तो ये भी हो जाएगा आपका 7 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, BC is equal to BQ plus QC, okay. और जब आपने यहाँ पर RC का वैल्यू 7 निकाल लिया था तो आप बोल सकते हैं RC is equal to QC होगा, दैट मीन्स 7 सेंटीमीटर, ओके। तो QC का वैल्यू 7 आ गया और BQ का वैल्यू आपको मालूम था 4 सेंटीमीटर, ओके। तो BQ का वैल्यू आपको यहाँ पर मिल गया था 4 सेंटीमीटर और QC का वैल्यू आपको यहाँ पर मिल गया, ठीक है, दैट मीन्स 7। तो बच्चों BC का वैल्यू आपके पास आ गया 11 centimetre, okay, and this is the answer for this problem. अब बच्चों बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। In figure PQ and RS are two parallel tangents to a circle with centre O and another tangent AB with point of contact C intersecting PQ at A and RS at B, prove that angle AOB is equal to 90 degree. तो बच्चों ये क्वेश्चन पूछा गया था आपसे 2019 में, ओके, और ये आपकी फिगर है और ये बनता है आपका 90 डिग्री का एंगल, ठीक है।
आपको यही प्रूव करना है कि ये एंगल आपका 90 डिग्री का बनता है। बच्चों सबसे पहले हम समझ लेते हैं इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। देखिए आपकी दो टेंजेंट है जो कि पैरेलल है, PQ और RS, ठीक है, PQ और RS both are parallel to each other, ठीक है। एक और टेंजेंट है आपकी, थर्ड टेंजेंट, वो कौन सी है, AB, ठीक है, और इसका जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है वो आपका C है, और यहाँ पर O जो है वो आपका सर्कल का सेंटर है। तो चलिए यहाँ पर छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। Okay, for the sake of simplification किस तरीके से करोगे, OD को आपको ज्वाइन करना है, that means इस लाइन को ज्वाइन कर लेते हैं। मैं यहाँ पर डॉटेड लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। इसके बाद OE को भी ज्वाइन करना है। ओके, OE को भी ज्वाइन कर लेते हैं। इसके बाद OC को भी ज्वाइन करना है, OC को भी ज्वाइन कर लेते हैं। ओके, अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कुछ छोटे-छोटे आपके कंसेप्ट यूज होंगे। कौन-कौन से, देखिए यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रायंगल है, तो आपको कहीं ना कहीं इन ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपकी पैरेलल लाइन है, तो पैरेलल लाइन का भी जो कंसेप्ट है वो कहीं ना कहीं यूज होगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर फटाफट बता देता हूँ किस तरीके से आपको यूज करना है। देखिए सबसे पहले आपको ट्रायंगल लेने हैं AOC and AOD। Okay, देखिए यहाँ पर आपका AOC और AOD, ये दो ट्रायंगल आपको लेने हैं, ये वाला और ये वाला, ठीक है। अब देखिए इन दोनों ट्रायंगल में AO is equal to AO, ये आपका कॉमन है। यहाँ पर देखिए AO ये आपका कॉमन है, मेरी बात आ गई समझ में। इसके बाद OC is equal to OD। अब यहाँ पर देखिए OC जो है वो OD के बराबर है, क्योंकि दोनों की दोनों इस सर्कल की रेडियस हैं तो बराबर ही होंगी, ठीक है। इसके बाद AD is equal to AC। अब यहाँ पर देखिए AD is equal to AC because both are tangent of this circle. तो बच्चों यहाँ पर हमने दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिया with the help of triple S rule, यानी कि दोनों ट्रायंगल्स में सभी साइड्स को हमने बराबर प्रूव कर दिया। ओके, अब आप बोल सकते हैं सीपीसीटी से एंगल 1 जो है वो आपका एंगल 2 के बराबर होगा। इस एंगल को हमने नाम दे दिया एंगल 1 और इसको हमने नाम दे दिया एंगल 2। तो बच्चों इन द सेम मैनर आपको ये दो ट्रायंगल्स भी कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देने हैं। कौन कौन से, BOC and BOE by triple S rule. जिस तरीके से हमने इन दो ट्रायंगल्स को किया था उसी तरीके से आप इन दो ट्रायंगल्स को भी कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दोगे। ओके, अब आप यहाँ पर angle 3 is equal to angle 4 लिख सकते हैं बाय सीपीसीटी। ओके, तो ये आपका एंगल 3 हो गया और ये आपका एंगल 4 हो गया। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना। अभी तक तो हमने ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट करने वाला रूल अप्लाई किया है, अब आप करेंगे पैरेलल लाइन वाला। किस तरीके से, देखिए ये आपकी दो पैरेलल लाइन है PQ और RS। तो यहाँ पर देखिए ये जो एंगल है ठीक है, और ये वाला एंगल, ओके, इन दोनों का जो सम होगा वो क्या होगा, 180 डिग्री के बराबर होगा, because both are co interior angles, ठीक है, पैरेलल लाइन के बीच में है। तो यहाँ पर आप लिख देंगे, क्या लिखेंगे, angle DAC plus angle CBE is equal to 180 degree, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए angle DAC is actually angle 1 plus angle 2, okay, angle 1 plus angle 2 और एंगल आपका CBE, CBE ये आपका सम है एंगल 3 और एंगल 4 का, okay, angle 3 plus angle 4 is equal to 180 degree, okay. अब यहाँ पर देखिए एंगल 1 जो है वो एंगल 2 के बराबर है और एंगल 3 जो है वो एंगल 4 के बराबर है। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं एंगल 2 प्लस एंगल 2, ओके। अब यहाँ पर आप लिख सकते हैं angle 3 plus angle 3, okay, is equal to 180 degree, okay. अब बच्चों यहाँ पर थोड़ा गौर करना कि मैंने एंगल 2 और एंगल 3 ही क्यों लिया है, क्योंकि ये वाला आपका एंगल जो है वो ट्रायंगल AOB के अंदर आते हैं। अब यहाँ पर देखिए एंगल 2 और एंगल 3, ठीक है, एंगल 4 आपको नहीं लेना है और एंगल 1 नहीं लेना है, ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर एंगल 2 और एंगल 3 लिए हैं, ओके। तो इसको आप लिख सकते हैं 2 ऑफ एंगल 2 प्लस इसको ऐड कर देंगे 2 of angle 3 is equal to 180 degree, okay. अब यहाँ पर 2 कॉमन ले लेंगे, 2 कॉमन लेने के बाद angle 2 plus angle 3 is equal to 180 degree, okay. तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा angle 2 plus angle 3 is equal to 180 divided by 2, that means 90 degree, okay. अब देखिए आपका यहाँ पर काफ़ी सारा काम जो है आसान हो चुका है। किस तरीके से, मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना। अगर एंगल 2 और एंगल 3 का जो सम है वो 90 डिग्री है तो ऑब्वियसली जो आपका एंगल O है वो आपका 90 डिग्री ही होगा, ओके। अगर हम बात करें ट्रायंगल AOB की तो सबका सम 180 आना चाहिए और दो का सम ऑलरेडी 90 है तो तीसरे का क्या होगा, 90 डिग्री ही होगा। तो बच्चों मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है, ज़्यादा स्पेस नहीं है तो मैं यहीं पर आपको सॉल्व करके दिखा देता हूँ। अब आप क्या लिखेंगे, in triangle AOB, okay, यही तो आपको प्रूव करना है, angle AOB is equal to 90 degree. तो यहाँ पर आप लिखेंगे एंगल 2 प्लस एंगल 3, सभी एंगल का जो सम होगा वो क्या होगा, 180 डिग्री के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो तीन एंगल कौन कौन से हैं, एंगल 2 और एंगल 3 और आपका एंगल AOB जो आपको फाइंड करना है। इसी बात को मैंने यहाँ पर लिखा है is equal to 180 degree. अब देखिए एंगल 2 प्लस एंगल 3 कितना है, यहाँ पर हमने फाइंड कर लिया है 90 है, 90 प्लस एंगल AOB is equal to 180 degree. Okay, तो ए ओ बी का जो वैल्यू है वो कितना आएगा बच्चों, जल्दी से बताइए, माइनस हो जाएगा। That means angle A O B is equal to 90 degree, और यही आपको फाइंड करना था। अब बच्चों बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Prove that the length of tangent drawn from an external point to a circle are equal. तो बच्चों जो हमने ट्रायंगल के अंदर फर्स्ट क्वेश्चन किया था, ठीक है, उसमें एक थ्योरम यूज हुई थी, ये वाली। अब आपको ये थ्योरम ही प्रूव करनी है। मेरी बात आ रही है समझ में? ये क्वेश्चन पूछा गया था 2018 के अंदर। तो बच्चों मैं आपको बता दूं, कभी-कभी सीबीएसई डायरेक्टली ये जो थ्योरम है इसको प्रूव करने के लिए पूछ लेता है, या फिर इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो आपको दोनों के लिए ही तैयार रहना है। तो चलिए फटाफट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। आपसे क्या पूछा गया है मैं आपको यहाँ पर हिंदी में समझा देता हूँ। देखिए ये ए जो पॉइंट है वो आपका एक्सटर्नल पॉइंट है। यहाँ से आपकी दो टेंजेंट हमने ड्रॉ की है, ए पी और ए क्यू, ठीक है। ये आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है पी और क्यू। इसका मतलब है आपको ये प्रूव करना है कि जो ए पी है वो ए क्यू के बराबर है। आपको प्रूव करना है A P is equal to A Q. तो बच्चों इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर लेंगे। वो कंस्ट्रक्शन क्या होगा, आप सबसे पहले यहाँ पर अज्यूम कर लें कि जो ओ पॉइंट है वो आपका सेंटर है। मेरी बात आ गई समझ में? अब यहाँ पर आप ज्वाइन कर लेंगे ओ पी को, ओ क्यू को और ओ ए को, ठीक है। हम यहाँ पर ज्वाइन कर लेते हैं ओ ए को, ठीक है, ये हमने ज्वाइन कर लिया, ठीक है, ओ ए। इसके बाद ओ पी को ज्वाइन कर लेते हैं, ओ पी को हमने ज्वाइन कर लिया। इसके बाद आपको ज्वाइन करना है ओ क्यू, ठीक है, इसको भी हम ज्वाइन कर लेते हैं। ये आपका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया। अब बच्चों मेरी बात को थोड़ा ध्यान से समझना, आपको प्रूव करना है A P is equal to A Q. तो इसके लिए सबसे पहला काम आपको करना है इन दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रेंट प्रूव करना है, ठीक है। इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रेंट अगर हम प्रूव कर देते हैं तो with the help of CPCT हम बोल सकते हैं कि एपी जो है वो आपका ए क्यू के बराबर हो जाएगा। तो इसी बात को मैंने यहाँ पर लिखा है, first prove triangle O P A is congruent to triangle O Q A. तो इसके लिए अब देखिए आपको दोनों ट्रायंगल पर यहाँ पर ध्यान देना है, ऑब्जर्व करना है। O A is equal to O A. अब यहाँ पर देखिए ओ ए ये आपका कॉमन लाइन है, ठीक है, तो आप यहाँ पर लिख देंगे कॉमन, ठीक है, दोनों ही ट्रायंगल का हिस्सा है तो आपने लिख दिया कॉमन। अब यहाँ पर देखिए O P is equal to O Q, यानी कि O P is equal to O Q, दोनों ही सर्कल की रेडियस हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पर लिख देंगे रेडियाई।
ठीक है, इसके बाद देखिए angle O P A is equal to angle O Q A is equal to 90 degree, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल 90 डिग्री के होंगे। क्यों होंगे? देखिए जब भी आपकी टेंजेंट पर, देखिए सेंटर से हम रेडियस ड्रॉ करते हैं तो जो आपका यहाँ पर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है वो हमेशा 90 डिग्री का एंगल बनाता है। ठीक है, तो आपने यहाँ पर बोल दिया angle O P A is equal to angle O Q A is equal to 90 degree. तो इसी बात को मैंने यहाँ पर लिख दिया है, since a tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. ठीक है, इसी बात को मैंने हिंदी में आपको समझा दिया है। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं so by R H S rule we can say triangle O P A is congruent to triangle O Q A. ठीक है, तो जैसे आपके दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाते हैं तो आप बोल सकते हैं A P is equal to A Q. R H S rule आपको मालूम होगा। ठीक है, ये रूल कहता है आर का मतलब है राइट एंगल, ओके, एच का मतलब है हाइपोटेनियस और एस का मतलब है साइड। ठीक है।